Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ Political Science का चैप्टर India's foreign policy. तो ये हमारी बुक टू का चैप्टर है एंड अगर आप बुक में चेक करोगे तो इस चैप्टर का नाम क्या दिया गया है, ये चैप्टर फोर है और नाम गिवन है इंडियाज एक्सटर्नल रिलेशन। अब हमारी अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग इस चैप्टर का जो नेम है वो चेंज हो गया है। अब इस चैप्टर का नाम क्या है, इस चैप्टर का नाम है India's foreign policy. पढ़ना तो गाइस चैप्टर में हमें बिल्कुल वही सेम चीज़ है और कुछ एडेड टॉपिक है जो सब कुछ मैं आज इस वीडियो में आपको कवर करवाने वाली हूँ। तो let us start the detailed explanation of this chapter India's foreign policy, या आप इंडियाज एक्सटर्नल रिलेशन भी कह सकते हो, ठीक है। तो foreign policy एक्चुअली में होती क्या है, क्या पढ़ना है हमने इस चैप्टर में। तो इस चैप्टर में हम इंडिया की foreign policy के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले foreign policy का मतलब जान लो। तो अगर बहुत सिंपल शब्दों में बोले तो foreign policy क्या होती है, कोई भी एक देश की जो स्ट्रैटेजी होती है, जो उसकी माइंडसेट होता है, जो उसकी टेक्निक्स होती है दूसरे देशों से डील करने के लिए, उसको हम क्या कहते हैं, उसकी foreign policy. जैसे हम इंडियंस हैं, ठीक है, हमारी कंट्री है इंडिया, तो इंडिया कैसे बाकी देशों के साथ डील करेगा, ठीक है, क्या अपनी स्ट्रैटेजी रखेगा बाकी देशों से डील करते हुए, रिलेशंस रखते हुए, उसको हम क्या कहेंगे, इंडिया की foreign policy. कि हम पाकिस्तान से कैसे डील करेंगे, हम चाइना से कैसे डील करेंगे, हम यूएसए से कैसे जो है रिलेशंस रखेंगे, हम यूएसएसआर से कैसे रिलेशंस रखेंगे, ये सब हमारी foreign policy का हिस्सा है और यही हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो हम अभी इंडिपेंडेंस के टाइम से ही पढ़ेंगे कि जैसे ही हमें आज़ादी मिल जाती है तब हमारी foreign policy कैसे चली और अभी तक हमारी foreign policy किस मोड़ पर आ चुकी है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का डिटेल explanation. तो अब आपको foreign policy का मतलब तो समझ में आ ही गया है। अब सबसे पहले तो पूरा का पूरा आपकी एनसीईआरटी में जो ये चैप्टर गिवन है गाइस, वो तो हमें पढ़ना ही है। उसके बाद इस चैप्टर में कुछ टॉपिक्स ऐड हुए हैं, जैसे कि इंडिया का रिलेशनशिप विद पाकिस्तान, तो इस चैप्टर से ही कवर हो जाएगा। बांग्लादेश भी इस चैप्टर से ही कवर हो जाएगा। जो एडेड टॉपिक्स है वो ये है, देखो इंडिया का रिलेशनशिप विद भूटान, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और साथ ही के साथ रशिया और यूएसए से भी इंडिया का क्या रिलेशन चल रहा है, यानी कि इंडिया की foreign policy कैसी है इनके साथ में। तो ये सब एडेड टॉपिक्स भी हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलो शुरू करते हैं अपने चैप्टर को नाउ फाइनली। तो भाई सबसे पहले ये जानते हैं गाइस, अब foreign policy जब हमने अपनी बनानी स्टार्ट करी वो कब थी, जब हमें आज़ादी मिल गई थी, ठीक है, जब हम आज़ाद हो गए थे, व्हेन इंडिया जो है हमें इंडिपेंडेंस अचीव हो गया था, उसके बाद से अब हमें अपनी foreign policy पे जो था गाइस वो ध्यान देना था। बट ये ध्यान रखो कि हम कैसे सिचुएशन में आज़ाद हुए थे। तो जब हमें आज़ादी मिली उस समय पे हमारी कंट्री में भी बहुत बातें चल रही थी, बहुत सारे इश्यूज थे जिन्हें हमें डील करना था और ऑल ओवर द वर्ल्ड भी काफ़ी कुछ चल रहा था। हम बहुत ही आप कह सकते हो कि आ, आप कहो कि ना बड़ी अलग सी सिचुएशन में इंडिया बॉर्न हुआ था एज अ फ्री नेशन। क्या था देखो, पूरा का पूरा वर्ल्ड थोड़े समय पहले हमें आज़ादी मिली 1947 में और 1945 में वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म हुआ। वर्ल्ड वॉर टू में इतना डिस्ट्रक्शन हुआ, न्यूक्लियर वेपन भी गिरा दिए गए थे जापान पर, तो जो है हिरोशिमा नागासाकी पर, तो पूरा का पूरा वर्ल्ड जो था ना वॉर की रिकंस्ट्रक्शन में लगा हुआ था। रिकंस्ट्रक्शन मतलब पूरा वर्ल्ड जैसे यूरोप के जित कॉन्टिनेंट में पूरा का पूरा ना डिवेस्टेशन हो गया था, ठीक है। जो कंट्री जीती भी थी ना उनकी भी हालत सही नहीं थी, सब अपने इकोनॉमी को रीबिल्ड कर रहे थे, ठीक है। और साथ ही के साथ क्या हुआ, एक नई इंटरनेशनल बॉडी जो है वो इमर्ज होने के बिल्कुल ही जो है कगार पे थी। कौन सी वो बॉडी है? यूएन, ठीक है। वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूएन इस्टेब्लिश होने वाली थी, एक ऐसी इंटरनेशनल बॉडी जो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगी कि वॉर जो है वो ना हो, ठीक है। और साथ ही के साथ बहुत नई कंट्री, ऐसा नहीं था कि सिर्फ इंडिया को ही आज़ादी मिली थी, सिर्फ इंडिया को आज़ादी नहीं मिली थी, और भी बहुत सारी कंट्रीज़ ये कॉलोनियलिज्म, ये ब्रिटिशर्स, डच और फ्रेंच वाले ना ऐसी कॉलोनी बना बना के राज करते रहते थे बाकी कंट्रीज़ पे, उन्होंने जाके एक्सप्लॉइट करते, जैसे ब्रिटिशर्स हमारे पे ऐसे पोर्चुगीज़ ने काफ़ी जगहों पे जो है अपनी कॉलोनी बनाई, डच ने बहुत जगहों पे कॉलोनी बनाई। एग्जाम्पल्स बताओ मुझे अगर आपको पता है तो कॉमेंट सेक्शन में कॉलोनियलिज्म के। तो बहुत सारी कॉलोनीज़ बन रही थी। अब ये वो दौर आ रहा था जब बहुत सारी जो है कॉलोनीज़ आज़ादी मांग रही थी और उन्हें आज़ादी जो है उन्होंने हासिल कर ली थी अपने पॉपुलर स्ट्रगल्स के थ्रू। इंडिया आज़ाद हो गया था, काफ़ी सारी ऐसी कंट्रीज़ थी, मोर न्यू नेशंस जो थे वो अब आज़ाद हो रहे थे। और ये सभी न्यू नेशंस, जैसे हमें आज़ादी मिली और भी बहुत कंट्रीज़ को आज़ादी मिली, तो सब जो जो कंट्रीज़ आज़ाद हो रही थी उनका अपना जो है दो ही चैलेंजेस वो सबसे मेजर फेस कर रहे थे जैसे ही वो आज़ाद हुए। वो क्या था? चैलेंजेस ऑफ वेलफेयर, कि वो अब अपनी कंट्री में वेलफेयर करे, ब्रिटिशर्स ने कॉलोनियलिज्म करा या डच ने करा या फ्रेंच पीपल ने कॉलोनियलिज्म करा, जहाँ जहाँ जिस भी एरिया कोई अपनी कॉलोनीज़ बनाती थी उसे एक्सप्लॉइट कर देते थे। तो जो जो कॉलोनीज़ जो है अब फ्री हुई थी उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज क्या था? वेलफेयर करना। इंडिया से समझ जाओ हमें अपनी इकोनॉमी डेवलप करनी थी, इंडस्ट्री डेवलप करनी थी, एग्रीकल्चर डेवलप करना था। अभी प्लान डेवलपमेंट चैप्टर में पढ़ के आए हैं, हमारे सामने इतना बड़ा रोल था परफॉर्म करने का। और साथ ही के साथ बहुत अच्छे तरीके से क्या एस्टैब्लिश करनी थी? डेमोक्रेसी। ये कंट्रीज़ के सामने दो चैलेंज थे। तो क्या पढ़ा हमने अभी इसमें? हमने ये पढ़ा कि गाइस जब इंडिया आज़ाद हुआ, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है वन मार्कर में, नहीं ये तो टू थ्री मार्कर में क्वेश्चन आ सकता है क्या कि जब इंडिया आज़ाद हुआ तो वर्ल्ड में क्या चल रहा था उस समय पे, इंटरनेशनल कंटेक्स्ट क्या था। तो इंटरनेशनल कंटेक्स्ट पहले क्या था कि पूरे के पूरा वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर टू के बाद रिकंस्ट्रक्शन में लगा हुआ था। उसके बाद क्या हुआ, यूएन बनने को तैयार थी। और तीसरा क्या हुआ, वर्ल्ड स्टेज पे कॉलोनियलिज्म कोलैप्स हो रहा था और बहुत नई कंट्रीज इमर्ज हो रही थी। और ये सभी नई कंट्रीज़ के सामने दो जो है गोल्स थे, वो था वेलफेयर अचीव करना, वेलफेयर में मानो आप इकोनॉमी अच्छी करना, सोशल इक्वालिटी बनाना अपनी कंट्रीज़ में और डेमोक्रेसी अचीव करना। ये सिस्टम चल रहा था पूरे वर्ल्ड में। और एक और चीज़ थी क्या कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू एंड हुआ तो कोल्ड वॉर शुरू हो गया था। कोल्ड वॉर में क्या हो रहा था? अलायंस सिस्टम, ठीक है। अगर आप लोगों ने कोल्ड वॉर चैप्टर नहीं पढ़ा है तो पढ़ लेना अच्छे तरीके से, चाहे इस साल 2022-23 बैच वाले जो स्टूडेंट्स हैं आप लोगों के लिए guys cold war chapter delete हो गया, बट फिर भी कोल्ड वॉर पढ़ना जिससे आप समझ पाओ। मैंने एंड ऑफ बाइपोलैरिटी में भी आपको कोल्ड वॉर का काफ़ी सारी नॉलेज दे दी थी। तो जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू एंड होता है तो उसमें जो है दो सुपर पावर्स इमर्ज हो जाती है। वर्ल्ड वॉर टू जैसे ही ख़त्म होता है ना, मैं आपको एक बार शॉर्ट में फिर से बता देती हूँ, इस पूरे चैप्टर में भी हमें ये चीज़ काम आने वाली है। तो जब वर्ल्ड वॉर टू एंड हुआ तो उसके बाद क्या हुआ, जो जर्मनी, इटली, जापान थे वो तो हार ही गए थे। विनर्स कौन बने थे वर्ल्ड वॉर टू के? यूएसए, यूएसएसआर और कौन सा था हमारा? ब्रिटेन और फ्रांस। ब्रिटेन फ्रांस यूरोप में ही थे और ये भी अपनी रिकंस्ट्रक्शन करने में लगे हुए थे। जो सबसे बड़ी सुपर पावर दो इमर्ज हुई after the world war two, that was USSR और यूएसए, और इन दोनों के बीच में कोल्ड वॉर चलना शुरू हो गया after the world war two. Cold war क्यों बोला? क्योंकि असलियत में इन्होंने आपस में हमले नहीं करे एक दूसरे पे, एक ठंडा सा युद्ध रहा इनके बीच में, कोल्ड वॉर रहा, इसे शीत युद्ध भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इस समय में इन लोगों ने क्या करा, अपनी अपनी ना आर्मीज जो है बढ़ानी शुरू कर दी, अपने अपने अलायंस बनानी शुरू कर दी, अपने गैंग बना लिए, जिसका गैंग ज़्यादा पावरफुल यानी कि वो वर्ल्ड स्टेज पे ज़्यादा पावरफुल हो गया। ऐसी लड़ाई इन्होंने करी कि भैया क्लास में जैसे लड़ाई होती है ना कि हाँ भैया मारपीट नहीं करनी है डायरेक्ट वाली, मेरे ग्रुप में इतने बच्चे हैं, मेरे ग्रुप में इतने बच्चे, देखते हैं कौन ज़्यादा ताकतवर है, मेरा तो ये वाला प्लान चलता है, मेरा ये वाला प्लान चलता है, ऐसी वाली इनकी लड़ाई चल रही थी। यूएसए ने अपना गैंग बना लिया था, यूएसआर ने अपना गैंग बना लिया था, और इनका जो है ऐसा गैंग को क्या बोलते हैं, अलायंस। अपने अलायंस में जितने ज़्यादा मेंबर जिसने भर्ती करे मतलब वो ज़्यादा ताकतवर हो गया है। ये इनकी लड़ाई जो है बीच में चल रही थी। This is known as the cold war. तो जैसे ही जो है वर्ल्ड वॉर टू एंड हुआ तो कोल्ड वॉर आ गया, और जितनी भी कंट्रीज अब नई नई आज़ाद हो रही थी उनके सामने एक प्रॉब्लम और थी, क्या कि भैया अभी अभी तो कॉलोनियलिज्म से आज़ादी पाई थी, ब्रिटेन और इन लोगों से आज़ादी पाई थी जो जो कॉलोनीज बना रहे थे। अब जैसे ही आज़ाद हुए तो उनके सामने एक और चॉइस थी, क्या कि या तो यूएसए के साथ दो, यूएसए के चमचे बनो, या फिर यूएसएसआर के साथ दो, यूएसएसआर का चमचा बनना पड़ेगा आपको, क्योंकि जो है कोल्ड वॉर में यही हो रहा था, कोई यूएसए की साइड जाती तो यूएसएसआर की साइड जाती। बट हम इंडियंस ने क्या करा, हम किसकी साइड गए, हम यूएसए के कैंप में गए थे या यूएसएसआर के कैंप में गए थे? ये बात आपको इस इंडिया foreign policy चैप्टर से बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी कि हमारे लीडर्स ने क्या रास्ता हमारे लिए चुना था। ये हमारी foreign policy का सबसे बड़ा हिस्सा था आफ्टर the independence. क्यों? हमारे सामने भी तो यही चॉइस थी, या तो यूएसएसआर के आप अलायंस में ज्वाइन हो, कम्युनिज्म की फॉलो करो, या फिर आप यूएसए की जो है अलायंस ज्वाइन करो, उसको फॉलो करो। तो ये चैप्टर में हम समझेंगे कौन सा जो है सिस्टम हमारी कंट्री इंडिया अडॉप्ट करती है। अगर किसी बच्चे को पता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बता देना, ठीक है?
तो ये तो
इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट हो गया क्या कि भैया जब ऐसे ही इंडिया को जो है आज़ादी मिली उस समय पूरे वर्ल्ड में क्या चल रहा था, कोल्ड वॉर चल रहा था, वर्ल्ड वॉर टू एंड हो गया था, यूएन बनने वाली थी और सभी नेशन जो जो फ्री हो रहे थे कॉलोनियलिज्म से उन्हें वेलफेयर और डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करनी थी। ये सिंपल इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आंसर कर देना। अब अगर हम बात करें इंडिया के अंदर क्या चल रहा था, इंडिया में क्या इंटरनल इश्यूज थे, तो सबसे पहले we had legacy of partition. जैसे ही हमें आज़ादी मिली पार्टीशन हो गया, वैसे ही हम इतना ज़्यादा वीक थे इकोनॉमिकली उस समय पे क्योंकि ब्रिटिशर्स हमें एक्सप्लॉइट कर चुके थे। और उसके बाद हमने क्या देखा, पार्टीशन देखा। So many people died in partition, so many loss of life and property. तो वो सब आप challenges of nation building chapter में पढ़ चुके हो कि कितना नुकसान हुआ था हमारा पार्टीशन के बाद। It was division of our hearts, ठीक है। तो पार्टीशन तो हो ही गया और साथ ही के साथ में हमारे सामने एक और बड़ी प्रॉब्लम थी क्या कि हमें पॉवर्टी एलिवेशन में अपना सारा ध्यान लगाना था। क्यों? क्योंकि उस समय पे इंडिया बहुत ज़्यादा गरीब हो चुका था, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट थी, agriculture was very hit hard because of the partition also. तो जो है हमें अपनी कंट्री की इकोनॉमी को बिल्ड करना था, वो समय था हमारे सामने। तो इस समय में हमने इंडिया ने अपनी नेशनल foreign policy कैसे बनाई, तो हमने अपनी foreign policy में सबसे बड़ी चीज़ जो हाईलाइट करी थी वो ये थी कि हम लोग जो है बाकी देशों की जो सोवरेनिटी है उसे रेस्पेक्ट करेंगे। सॉवरेनिटी मतलब क्या होती है, एक देश की पावर कि वो अपनी गवर्नमेंट खुद कंट्रोल कर सके। जब ब्रिटिशर्स हमारे पे रूल कर रहे थे गाइस, हम सॉवरेन नहीं थे, हमारी जो गवर्नमेंट थी उसको कौन रूल कर रहा था, कौन चला रहा था हमारी कंट्री को, आप कह सकते हो एक तरीके से ब्रिटिशर्स जो है हमारी सारी सोवरेनिटी, हमें रूल करने की पावर तब ब्रिटिशर्स के पास थी। बट जब हमें आज़ादी मिल गई तब हम सॉवरेन कंट्री बन गए, हमारी खुद की बनाई हुई इलेक्टेड गवर्नमेंट हमारे को रूल करना स्टार्ट करती है, ये है सॉवरेनिटी। तो इंडिया ने अपनी foreign policy में सबसे बड़ी दो चीज़ हाईलाइट करी, क्या कि हम इंडियंस जो हैं हर एक दूसरी कंट्री की जो सोवरेनिटी है उसकी रिस्पेक्ट करेंगे एंड सिक्योरिटी मेंटेन करने की कोशिश करेंगे पूरे वर्ल्ड में विद पीस, क्योंकि वर्ल्ड वॉर तो सब देख ही चुके थे। तो ये दो बातें हमने अपनी foreign policy में हाईलाइट करी। क्या जो मेजर हमने अपनी foreign policy में दो बात हाईलाइट करी वो क्या थी, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, क्या पता वन मार्कर आ जाए, इस पे टू मार्कर आ जाए। क्या दो बातें जो थी हमने वर्ल्ड वॉर के बाद अपनी जो है foreign policy में सबसे ज़्यादा हाईलाइट करी, तो पहले हमने कहा कि हम हर नेशन की सोवरेनिटी को रिस्पेक्ट करेंगे और साथ ही के साथ सिक्योरिटी मेंटेन करने की पूरी कोशिश करेंगे अपनी तरफ से विद पीस। तो ये हो गई हमारी foreign policy की शुरुआत, ठीक है। अब हमें पढ़ने हैं इंटरनल एंड एक्सटर्नल रिलेशंस, यानी कि गाइस देखो जैसे एक घर में, आपकी बुक में एग्जांपल दे रखा है, जैसे कि एक घर में आप कैसे रह रहे हो और आपका बाहर जो है अपने फ्रेंड सर्कल में और रिलेटिव्स के साथ आपका कैसा व्यवहार है, वो सब आपके डेवलपमेंट पे जो है, आपकी पर्सनालिटी पे जो है इफ़ेक्ट डालता है। वैसे ही आपकी कंट्री के अंदर क्या चल रहा है और बाहर के देश में क्या चल रहा है, ये सब हमारी जो है foreign policy पे इफ़ेक्ट डालने वाला था। हमें पता है हमारी कंट्री में क्या चल रहा था और अब हमें ये भी पता है कि बाहर के देशों में क्या चल रहा था। जितनी भी ये नई नई कंट्रीज गाइस कॉलोनियलिज्म से जो है एंड हो रही थी ना, और जो न्यू न्यू कंट्रीज इमर्ज हो रही थी वर्ल्ड स्टेज पे, ज़्यादातर ये कंट्रीज़ को क्या बोला गया, डेवलपिंग कंट्रीज़, क्योंकि उन्होंने डेवलपमेंट लाना शुरू करा था। इनके पास रिसोर्सेज नहीं थी इतनी, और साथ ही के साथ गाइस जो पूरा का पूरा इंटरनेशनल सिस्टम था वहाँ पे अब क्या आ गया था, यही जो बात मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ कि दो कैंप्स के बीच में जो है डिवीजन हो गया था वर्ल्ड वॉर टू के बाद। या तो जो है नई नई कंट्री जो इकोनॉमिक और जो जिनको बिल्कुल फ्रीडम मिल गया था, या तो वो यूएसए के कैंप में जाना शुरू कर रही थी या वो जा रही थी यूएसएसआर के कैंप में। यही बात इंटरनल एक्सटर्नल रिलेशन से हमें समझनी है कि हमने अपनी नेशनल foreign policy में इंटरनल इश्यूज़ का भी इफेक्ट पड़ता है और बाहरी जो इशू चल रहे हैं पूरे वर्ल्ड में उसका भी इफेक्ट पड़ता है। पूरे वर्ल्ड में क्या हो रहा था, पूरे वर्ल्ड में जो जो कंट्री आज़ाद हो रही थी वो क्या कर रही थी, उनके पास अपनी रिसोर्सेज अगर कम थी या अगर ज़्यादा भी थी तो कभी किसी को जो है मिलिट्री एड के लिए, सिक्योरिटी के लिए, अलग अलग रीजन्स के लिए, क्योंकि अभी अभी आज़ाद हुए थे तो या तो कोई यूएसए से मदद मांग रहा था या कोई यूएसएसआर से मदद मांग रहा था। तो उस समय में जब बाकी कंट्रीज़ को हम देख रहे हैं, अरे ये आज़ाद हुई, इन्होंने तो यूएसए का कैंप ज्वाइन कर लिया, अरे ये आज़ाद हुई, इन्होंने तो यूएसएसआर का कैंप ज्वाइन कर लिया, उस समय पे इंडिया ने क्या करा गाइस, हमने कोई भी कैंप ज्वाइन नहीं करा, हमने जो है अपना रास्ता खुद बनाया। हमने कहा हम किसी के भी जो है बनाए हुए रास्ते पे नहीं चलेंगे, ना ही हम यूएसए के गैंग का हिस्सा बनेंगे, ना ही हम यूएसएसआर के गैंग का हिस्सा बनेंगे। हमने अपने लिए एक एग्जाम्पल सेट करा और हमने क्या फॉलो करा, नॉन अलाइनमेंट। देखो this is the most important feature of our India's foreign policy. क्या कि जैसे ही पूरे वर्ल्ड की नजरें थी, अरे भारत क्या करेगा, इंडिया क्या करेगा, इंडिया किसके कैंप में जाएगा, इंडिया यूएसएसआर के साथ चला जाएगा या इंडिया यूएसए के साथ जाएगा, जैसे ही हमें फ्रीडम मिला। बट हमने जो है सबको शॉक कर दिया और हमने अपना रास्ता खुद बनाया। हमने क्या अडॉप्ट करा, नॉन अलाइनमेंट, कि नहीं भैया हमें ना इनके साथ रहना है ना हमें इनके साथ रहना है, हम नॉन अलाइंड रहेंगे, हमें जहाँ फ़ायदा दिखेगा, जहाँ हमें जो है अपना प्रॉफिट दिखेगा, जहाँ हमें सही लगेगा कि हाँ यहाँ पर हमारे साथ जो है यहाँ रिलेशन रखने से हमारे साथ सही और हमारी कंट्री के डेवलपमेंट के लिए अच्छा है, वहाँ हम अपनी जो है फ्रेंडशिप बनाएंगे। ठीक है, हम यूएसए का भी सपोर्ट करेंगे, यूएसएसआर का भी करेंगे, अगर ये कुछ सही काम नहीं करेंगे तो दोनों को क्रिटिसाइज भी करेंगे। ये सीधी बात इंडियंस ने, इंडिया ने अपनी foreign policy के थ्रू बता दी थी and we adopted non alignment. Non alignment के बारे में पूरे डिटेल में chapter one cold war era में पढ़ाया गया है, जो बुक वन का चैप्टर है। बट जो 2022 तेईस वाले स्टूडेंट्स हैं उनकी बुक में से cold war era chapter delete हो गया है, तो नॉन अलाइनमेंट अब मैं आपको पूरा इसी चैप्टर में समझा देती हूँ। यही है हमारा नेक्स्ट टॉपिक। क्या है हमारा next topic, policy of non alignment. हमारी कंट्री ने क्या अडॉप्ट करा, नॉन अलाइनमेंट अडॉप्ट करा। उससे पहले बुक में देखो ये बॉक्स दिया गया है आर्टिकल 51 का, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल्स का, तो एक बार इसको भी पढ़ लेते हैं। ठीक है, इसको भी रीड कर लेते हैं, यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो आ जाता है।
इस बॉक्स तो
ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट भी है, आगे पूरे चैप्टर में जितना हम अपना इंडिया के एक्सटर्नल रिलेशंस के बारे में पढ़ेंगे तो हमारे पास गाइस जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आर्टिकल 51 में मेंशन्ड है कि जो हमारी foreign policy है जब वो बन रही होगी तो जो गवर्नमेंट है उन्हें क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। आर्टिकल 51 में गाइस जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की लेड डाउन है क्या, directive principles of state policy on the promotion of international peace and security, यानी कि डीपीएसपी जो है मेंशन्ड है आर्टिकल 51 में। रिलेटेड टू what, क्या डीपीएसपी मेंशन है हमारे इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी से रिलेटेड। अगर आपको याद हो हमने क्लास 11 में भी directive principles of state policy पढ़ा था। DPSP that is directive principles of state policy, ये क्या होती हैं, ये ऐसी गाइडलाइंस है जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में गिवन है कि ये गाइडलाइंस, ये इंस्ट्रक्शन हर गवर्नमेंट को फॉलो करने चाहिए, ठीक है। कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हाँ अगर कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है तो डेफिनेटली फॉलो करने चाहिए, नहीं, बट ये एक गाइड की तरह है, इंस्ट्रक्शंस है डीपीएसपीज, और हर गवर्नमेंट जो है पूरी कोशिश करती है कि वो डीपीएसपी के अकॉर्डिंग अपने रूल्स रेगुलेशंस बनाए, ठीक है। तो डीपीएसपी जो है मेंशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 51 में related to the international peace and security कि कैसे हमें बाकी कंट्रियों के साथ डील करना चाहिए, कैसे इंटरनेशनल पीस सिक्योरिटी का माहौल बनाना चाहिए, उससे रिलेटेड भी हमारी जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो है क्या मेंशन है, कुछ इंस्ट्रक्शंस मेंशन है अंडर द आर्टिकल 51, ठीक है। तो पहली चीज़ जो है वो मेंशन है वो क्या है कि हमें जो है पूरे वर्ल्ड में इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी का माहौल बनाना चाहिए, ठीक है। इंडिया को अपनी तरफ से पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हम भी पीस बनाए कंट्री में, हम भी सिक्योरिटी बनाए पूरे वर्ल्ड में भी। अगर कोई ऐसी बात हो जहाँ पे इंडिया को अपना योगदान देना पड़े पीस मेंटेन करने में, तो इंडिया पीछे ना हटे, इंडिया अपनी पूरी जो है मदद करे उस इशू को सेटल करने में, ठीक है। Maintain just and honourable relation between nations, ठीक है। और हमें जो है बाकी नेशंस के साथ में जस्ट रिलेशन बनाने चाहिए और ऑनरेबल अच्छे रिलेशन जो है हमें बाकी नेशंस के साथ बना के चलने चाहिए। Foster respect for international law and treaty obligations in the dealing of organized people with one another, यानी कि जो जितने भी इंटरनेशनल लॉज बनते हैं उसके हम इंडियन जो है रिस्पेक्ट करें, और साथ ही के साथ encourage settlement of international disputes by arbitration. और साथ ही के साथ हमारे को ये भी जो है हमारे डीपीएसपी मेंशन है कि अगर हमारी गवर्नमेंट को जो है किसी भी इंटरनेशनल डिस्प्यूट को सेटल करना हो तो हम आर्बिट्रेशन के साथ सेटल करें। आर्बिट्रेशन क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें अगर कोई डिस्प्यूट हो तो इसे एग्रीमेंट साइन करके सॉल्व करा जाए। तो अभी आप पढ़ोगे भी जब हम अलग-अलग वॉर्स के बारे में देखेंगे, जब भी कोई वॉर हुआ तो हमने जो है एग्रीमेंट साइन करके ही उन सब इश्यूज को डील भी करा, ठीक है। तो ये हमें गवर्निंग प्रिंसिपल्स दिए गए हैं कि जब अगर कोई प्रॉब्लम अराइज हो, कोई डिस्प्यूट हो, तो इंडिया को ये ये बातें अपने दिमाग में रखनी चाहिए।
अब शुरू करते हैं।
ठीक है। अपना टॉपिक, टॉपिक पे वापस आते हैं, that is policy of non alignment, यानी कि आप पूरा हम समझेंगे ये नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी क्या है और कैसे इंडिया ने नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी को जो है अडॉप्ट करा। तो गाइस जब हमारा नेशन स्ट्रगल चल रहा था, यानी कि जब हम आज़ादी की लड़ाई चल लड़ रहे थे, आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, तभी के दौरान उसी समय में जब हमारे पे कॉलोनियलिज्म था, और जो है ब्रिटिश एम्पायर हमारे पे रूल करा था। उस दौरान भी गाइस हमारे इंडिया के जो एक्सटर्नल रिलेशन थे वो बनने शुरू हो गए थे। जब हमें आज़ादी मिली भी नहीं थी तब भी हमारे बाकी देश जो थे, बाकी दूसरे देश जो थे वो दोस्त बनने शुरू हो गए थे। इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल भी है हमारे पास, जैसे कि जब हमारी इंडियन नेशनल आर्मी बनी जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने बनाई थी, तो वो काफ़ी बड़ा एक एग्जाम्पल था इंडिया के एक्सटर्नल रिलेशंस का कि हाँ इंडिया के बाहरी देशों के साथ यानी कि दूसरे देशों के साथ अच्छे रिलेशंस है, ठीक है। और जैसे ही हमें इंडिपेंडेंस मिली, हमें जैसे ही आज़ादी मिलती है तो हमारी आज़ादी को इनसाइड हो जाती है, यानी कि हमारी आज़ादी जो है के साथ क्या मिल जाता है, कोल्ड वॉर मिल जाता है। क्यों? क्योंकि जैसे ही हमें आज़ादी मिली तो भैया कोल्ड वॉर शुरू हो गया। 1947 में हमें आज़ादी मिली और 1945 जब वर्ल्ड वॉर टू एंड हुआ उसके कुछ समय बाद ही ये कोल्ड वॉर सिचुएशन जो है पूरे वर्ल्ड में आ जाती है। इस सिचुएशन में क्या हो रहा था मैं आपको बता चुकी हूँ कि दो ब्लॉक्स आ चुके थे, एक यूएसए का ब्लॉक था, ठीक है, जिसको नेटो बोला जाता था, और साथ ही के साथ में एक यूएसएसआर का ब्लॉक बन गया जिसे वॉर्सो बोला जाता था, और ये दोनों ही दोनों ब्लॉक्स के बीच में कंट्रीज़ जा रही थी। तो इंडिया को भी जब आज़ादी मिली तो ये क्वेश्चन मार्क था कि भैया नेटो की तरफ जाओगे या वॉर्सो की तरफ जाओगे। बट हमारी कंट्री ने जो है अपनी foreign policy में क्या कहा कि हम तो ना नेटो की तरफ जाएंगे ना हम वॉर्सो पैक्ट की तरफ जाएंगे, हम अपना रास्ता खुद बनाएंगे, हम अपने नेशनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए। गाइस अभी तो ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे, इतनी मुश्किल से तो हमने उनसे आज़ादी हासिल करी है, हमारे ऑनरेबल फ्रीडम फाइटर्स ने, जनता ने मिलकर जो है इतने सालों का रूल हमने एंड करा था ब्रिटिशर्स का। तो हम नहीं चाहते थे कि हम फिर से कोई एक बड़ी सी पावर के जो है अंडर में काम करना शुरू कर दे कि या तो हम यूएसए के अंडर में काम करें, हम यूएसएसआर के अलायंस बन जाए, तो ये हम नहीं चाहते थे। तो अपने इंटरनेशनल पूरे के पूरे इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में अपना नेशनल इंटरेस्ट बचाने के लिए हमने क्या चुना, हमने चुना नॉन अलाइनमेंट। और जब हमने नॉन अलाइनमेंट अपनाया गाइस, तो ये देखो आप उस समय में पूरे वर्ल्ड में क्या चल रहा था, इंडिया ने तो कह दिया नॉन अलाइनमेंट हो गए, पूरे वर्ल्ड में क्या चल रहा था, कोल्ड वॉर, सभी कंट्रीज एक दूसरे कैंप में जा रही थी, यूएन भी बन गया था, और साथ ही के साथ में जो है न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं, न्यूक्लियर वेपन्स जो है बड़ी बड़ी सुपर पावर्स अपने अपने न्यूक्लियर वेपन्स इकट्ठे कर रही थी, और जो है राइज ऑफ कम्युनिस्ट चाइना, अब कम्युनिस्ट चाइना का राइज हो गया था, चाइना में कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन हुआ, चाइना एक कम्युनिस्ट कंट्री बन गया था। तो इसका भी इफेक्ट हमारी foreign policy पे धीरे धीरे आगे चल के पड़ा जब चाइना और इंडिया का वॉर होता है, क्योंकि चाइना और इंडिया तो नेबर्स हैं, ठीक है। तो चलो इसके बारे में हम आगे आगे पढ़ते रहेंगे। अब जो हमारी foreign policy बननी थी, तो हमारी foreign policy के लीडर कौन थे, किसने हमारी foreign policy को लीड करा था, पहले उनके बारे में जानेंगे और फिर क्या हमारी foreign policy बनी फिर वो समझते हैं। तो देखो हमारी कंट्री के जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे कौन, जवाहरलाल नेहरू जी, वो ही थे जिन्होंने सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था हमारी foreign policy को बनाने में, क्योंकि वो फॉरेन मिनिस्टर भी थे उस दौरान। तो अभी देखो आप, अभी हमारी कंट्री में हमारे प्राइम मिनिस्टर कौन है, ऑनरेबल प्रधानमंत्री मोदी जी, ठीक है। अब हमारे फॉरेन मिनिस्टर कौन है, अगर आपको पता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, ठीक है। फॉरेन मिनिस्टर जो है वो अलग है हमारे, ठीक है।
बट जब हमारे को आज़ादी मिली तो जवाहरलाल नेहरू जी प्राइम मिनिस्टर तो है ही, साथ ही के साथ उस समय पे जवाहरलाल नेहरू जी फॉरेन मिनिस्टर भी थे, वही थे जो foreign पॉलिसीज़ भी देख रहे थे, उन्होंने ही ये foreign policy जो है बनाई थी, ठीक है। उन्होंने बहुत इन्फ्लुएंस करा था हमारी foreign policy को 1946 से 1964 तक। 1946 से जब हम आज़ादी मिल रही थी हमारे को, उससे पहले से ही जो है उनका रोल स्टार्ट हो गया था। 1946 से 1964 तक गाइस जो जवाहरलाल नेहरू जी है उन्होंने हमारी कंट्री की foreign policy शेप करी थी कि कैसे इंडिया दूसरे कंट्रीज़ के साथ रिलेशन बनाएगी। अब तीन मेजर ऑब्जेक्टिव थे नेहरू जी की पॉलिसी के, जब उन्होंने अपनी पॉलिसी बनाई तो उसमें उन्होंने तीन बातों को जो है हमेशा ध्यान में रखा। पहला क्या था? To preserve hard earned sovereignty of India. ये जो इतनी मुश्किल से गाइस हमने जो है आज़ादी हासिल करी है, सोवरेनिटी का मतलब मैंने अभी आपको बताया, उसे हमें जो है प्रोटेक्ट करना है। साथ ही के साथ में हमें अपनी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को भी प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि आपने देखा कि जब हमारा पार्टीशन हुआ और साथ ही के साथ हमने जो है प्रिंसली स्टेट्स का देखा, उस समय पे हमारे सामने बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क था कि कैसे हम इंडिया की टेरिटरी को बचाएँगे।
हमारी
हमारी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करना और साथ ही के साथ रैपिड इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना, ये नेहरू जी की जो foreign policy थी उसमें तीन मेजर ऑब्जेक्टिव ये थे कि जो भी हमारी foreign policy बनेगी तो हमें ध्यान रखना है कि भैया हमारी हार्ड अर्न सोवरेनिटी को कोई नुकसान ना हो, हमारी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को कोई नुकसान ना हो और जो है हमारी कंट्री में रैपिड डेवलपमेंट आ पाए, ये ध्यान में रख के हम अपनी foreign policy बनाने वाले हैं।
और नेहरू
जी ने क्या कहा कि इन तीनों गोल्स को वो कैसे अचीव करेंगे? नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी से। नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी मतलब कि ना ही हम लोग यूएसए के साथ जाएँगे और उनका कैंप ज्वाइन करेंगे, ना ही हम यूएसएसआर जाएँगे साथ जाएँगे और उनका कैंप ज्वाइन करेंगे। ये था नॉन अलाइनमेंट, ठीक है। तो जो है नेहरू जी ने कहा कि मैं ये प्रिंसिपल्स नॉन अलाइनमेंट के थ्रू जो है हमारी कंट्री इंडिया अचीव करेगी। बट उस समय पे हमारी कंट्री के कुछ ऐसे पॉलिटिकल फैक्शंस भी थे जो चाहते थे कि भैया देखो यूएसए क्या था, यूएसए प्रो डेमोक्रेसी था, ठीक है, यूएसए डेमोक्रेटिक कंट्री था ना, और इंडिया को भी डेमोक्रेटिक कंट्री बनना था, हमें डेमोक्रेटी और वेलफेयर की तरह अपनी गवर्नमेंट को चलाना था, हमें डेमोक्रेसी इंडिया में अच्छे से इस्टेब्लिश करनी थी। तो कुछ ऐसे लीडर्स थे, इवन डॉक्टर अंबेडकर जी भी जो थे वो भी चाहते थे कि हम जो है यूएसए के साइड चले जाएँ क्योंकि यूएसए प्रो डेमोक्रेटिक था। कुछ लीडर्स थे जो चाहते थे कि भैया हमें चला जाना चाहिए यूएसएसआर के साइड में, तो there were various issues, but हमने क्या अडॉप्ट करा, हमने अडॉप्ट करा था नॉन अलाइनमेंट। अब नॉन अलाइनमेंट में क्या हुआ था गाइस, सिंपल नॉन अलाइनमेंट में यही हुआ था कि हम डिस्टेंस हम डिस्टेंस रखेंगे दोनों ही कैंप से, यूएसए यूएसएसआर से हम डिस्टेंस रखेंगे, बट हमने कह दिया था ये।
कह दिया कि हम रखेंगे।
बट इस एक्ट को बैलेंस करना कभी-कभी इंडिया के लिए मुश्किल हो जाता था। जब हमने नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी अडॉप्ट करी तो कहीं हमारे पे जो है ना क्रिटिसिज्म्स भी होते थे, क्या कि भैया कहने को इंडिया ने नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी ज्वाइन करी है, वैसे तो यूएसएसआर का पक्का दोस्त है। कौन? इंडिया। क्यों? क्योंकि आपने अभी एंड ऑफ बाइपोलैरिटी चैप्टर में इंडिया और यूएसएसआर के रिलेशनशिप पढ़े, हमने जो है फ्रेंडशिप ट्रीटी भी साइन करी थी यूएसएसआर के साइड में, सोवियत यूनियन के साथ हमारे काफ़ी अच्छे रिलेशन थे।
बेस्ट फ्रेंड की तरह था हमारा बिल्कुल सोवियत यूनियन। सोवियत यूनियन के कई बार ऐसा कुछ एक्ट अगर सोवियत यूनियन कर देता था तो हम कई बार चुप रह जाते थे क्योंकि वो हमारा दोस्त था तो हम नहीं बोलते थे, ठीक है। और यूएसए के टाइम पे हम कई बार बोल जाते थे, तो कई बार ये बोला जाता था कि इंडिया जो है ना उनका नॉन अलाइनमेंट कैसा है, इंडिया का नॉन अलाइनमेंट तो कहने को नॉन अलाइनमेंट है, वैसे तो ये यूएसएसआर की साइड ही होते ज़्यादातर, ऐसे ऐसा हमारे लिए क्रिटिसिज्म होते थे, कहा जाता था, बट नहीं, हम प्रॉपर नॉन अलाइन थे। हमारी कंट्री की पॉलिसी बिल्कुल सिंपल थी, क्या कि भैया जब हमें लगेगा कि यूएसएसआर के साथ जो है रिलेशन रखने में हमारी अपनी कंट्री का फ़ायदा है, हमारी अपनी डेवलपमेंट होगी, तो हमने यूएसएसआर का साथ दिया। वहीं पे जब हमें लगा कि अरे नहीं यूएसए से रिलेशंस रखने से हमारी कंट्री को जो है हेल्प मिलेगी, तब हमने यूएसए का भी साथ दिया, हमने यूएसए से भी अपने रिलेशंस बनाए। जैसे कि आपने अभी प्लान डेवलपमेंट चैप्टर में पढ़ा कि जब हमारी कंट्री में फूड सफिशिएंसी नहीं थी तो हमने जो है यूएसए से मदद ली थी और हमने जो है उनसे ग्रेन्स लिए थे, और फिर जब हमने ग्रीन रेवोल्यूशन अडॉप्ट करा तो यूएसए ने जो कुछ भी कहा हमने अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी में जो है उसको अडॉप्ट करा। तो हमने जहाँ पे हमारे को अपना जो है प्रॉफिट दिखता था, जिस हिसाब से हमें अपनी कंट्री के लिए डिसीजन लेने थे, वैसे वैसे हमने इन दोनों नेशंस के साथ डील करा। ये थी इंडिया की अपनी स्ट्रैटेजी, ठीक है। तो ये एक्ट को कहा जाता है कि भैया बैलेंसिंग करना मुश्किल हो जाता था, क्योंकि कई बार ना इंडिया ऐसा कुछ कर देता था, ऐसा लगता था कि इंडिया यूएसएसआर के साइड है। एक एग्जाम्पल गिवन है छोटा सा, जिससे जो है लोगों को लगता था कि नहीं इंडिया ज़्यादा जो है पक्ष लेता है किसका, यूएसएसआर का। क्यों? क्योंकि देखो 1956 में क्या हुआ था, 1956 में ब्रिटेन ने अटैक कर दिया था इजिप्ट को over the Suez Canal issue, ठीक है। ब्रिटेन और यूएसए नेटो के मेंबर थे ने, एक टाइप ही मान लो आप, ठीक है। तो उस समय पे इंडिया ने अपनी आवाज़ उठाई थी against the neo colonialism. India ने क्या कहा कि अब तुम पूरे तरीके से कॉलोनियलिज्म नहीं कर रहे हो, तो, तो अब तुम नियो कॉलोनियलिज्म कर रहे हो, अब तुम जो है नया रास्ता निकाल रहे हो कॉलोनियलिज्म करने का, तुमने अपनी आवाज़ उठाई थी, ठीक है।
अब इंडिया जो है कि
इंडिया ने हमारे डीपीएसपी पे गिवन है, हमारी foreign policy में गिवन है कि हम हमेशा आवाज़ उठाएंगे अपने वर्ल्ड में international peace and security create करने के लिए। तो तब 1956 में हमने आवाज़ उठाई, ब्रिटेन के खिलाफ उठाई या आपको यूएसए के खिलाफ उठाई, उस समय में एक ही बात थी। क्यों? क्योंकि तब नेटो था, ये सब एक ही अलायंस का मेंबर थे। बट उसी साल, उसी ईयर में जब यूएसएसआर ने हंगरी पे इन्वेजन, हंगरी पे उसने जब हमला करा तो हम चुप रहे। तो उस समय पे लोगों ने कहा कि ये क्या बात हुई भैया कि जब यूएसएस ने करा तो या फिर ब्रिटेन ने करा, I mean to से, तो तो हमने जो है आवाज़ उठाई अगेंस्ट नियोकॉलोनियलिज्म, यूएसएसआर के टाइम में हमने आवाज़ क्यों नहीं उठाई, ये बातें जो है वो छिड़ गई थी, ठीक है। तो इसलिए कहा जाता था कि इंडिया का नॉन अलाइनमेंट बैलेंस नहीं है। चलो जो भी था, थे तो हम नॉन अलाइंड ही, जहां हमें अपनी जो है, अ, फ़ायदा दिखता था वो हम जो है वैसा डिसीजन लेते थे। अब जहां तो इंडिया पूरी की पूरी कंट्री को क्या समझा रहा था, देखो अब नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट हमने अडॉप्ट करा, बहुत सारी और कंट्रीज फाउंडिंग मेंबर्स हैं पांच नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के, और हमने जो है जब अपना नॉन अलाइनमेंट बना लिया था, नॉन अलाइन कंट्रीज ज्वाइन कर ली थी, अपना एक पूरा एक थर्ड वर्ल्ड बना लिया था, तो उसके बाद हमारी कंट्री के लीडर्स क्या करते थे, बाकी जितनी नई कंट्री आज़ाद होती थी उनके पास जाते थे, उन्हें कहते थे नहीं नहीं आप भी जो है ना वर्ल्ड में जो है पीस का माहौल बनाने के लिए ऐसे ये इन कैंप्स को ज्वाइन मत करो, आप भी नॉन अलाइंड रहो, ठीक है। उससे हमें अपनी पावर्स भी मिलती थी। तो जो है जहाँ हम तो सब लोगों को ये पढ़ा रहे थे, समझा रहे थे, उनको चैप्टर पढ़ा रहे थे नॉन अलाइनमेंट का, वहीं पे हमारा पड़ोसी देश जो है पाकिस्तान, वो क्या करता है, वो यूएस लेड मिलिट्री अलायंस कर लेता है, ठीक है।
को ज्वाइन कर लेता।
और इससे जो है इंडिया और यूएसए के रिलेशनशिप नाइनटीन फिफ्टीज़ से थोड़े गड़बड़ होने शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो है यूएसए भी यही चाह रहा था कि भैया अब हम जब पाकिस्तान हिस्सा बन गया तो इंडिया क्यों नहीं जो है यूएसए के अलायंस का हिस्सा बन रहा है। और साथ ही के साथ इंडिया की और जो ये हमारे ये सोवियत यूनियन से जो हमारी अच्छी खासी दोस्ती चलती रहती थी, उस वजह से भी जो है हमारा यूएसए और इंडिया के रिलेशंस इतने अच्छे नहीं थे उस दौरान। अब जो है उस समय पे गाइस हमारी जो है हम लोगों ने बहुत लिमिटेड रिलेशंस रखे थे दूसरी कंट्रीज़ के साथ में। कब? हमारी foreign policy तो थी, हमने नॉन अलाइनमेंट कर लिया है, बट ड्यूरिंग the आप कह लो कि जैसे हमें इंडिपेंडेंस मिली उसके बाद वाले दौर में हमने जो है बहुत कम रिलेशंस रखे दूसरी कंट्रीज़ के साथ। हमने अपनी कंट्री के दरवाजे बंद कर रखे थे, हमने अपने आप को प्रोटेक्टिव इन्वायरमेंट में ग्रो करने का चांस दिया। हम प्लान्ड इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर रहे थे, आपने five year plans last chapter में पढ़ के आए हो। हम चुपचाप अपने आप को डेवलपमेंट की तरफ ले जा रहे थे, हमने दरवाजे बंद कर रखे थे, बाकी कंट्रीज से ज़्यादा हम जो है ट्रेड रिलेशंस भी नहीं रखते थे। हमने इंपोर्ट को सब्सटीट्यूट करा, बाहर के देशों से जो सामान मंगाया जा रहा था हमने उसको बंद करा के खुद के देश में जो है उन सामान को उगाना शुरू करा। अगर हम कुछ ग्रेन्स जो है इम्पोर्ट करा रहे थे हमने खुद उगाया। अगर हमारे पास कोई इंडस्ट्री नहीं थी तो हमने कहा इंडस्ट्री के जो यूनिट्स हैं उन्हें इंपोर्ट कराने से अच्छा जो कुछ भी ऐसा गुड है वो हम जो है खुद अपनी कंट्री में जो है इस्टेब्लिश करेंगे। तो इसीलिए उस ज़माने में हमारा लिमिटेड इंटरेक्शन था आउटसाइड वर्ल्ड से, और साथ ही के साथ ना ही हमने दोनों कैंप को ज्वाइन करा, तो हम तो अपना रास्ता खुद बना के अपने हिसाब से चल रहे थे। ये चल रहा था इंडिया का फॉरेन रिलेशन। बट इंडिया के फॉरेन रिलेशन में, foreign policy में सबसे बड़ा योगदान था एफ्रो एशियन यूनिटी का, यानी कि जो हमने नॉन अलाइनमेंट बनाया। देखो नेहरू जी जो थे उन्होंने जो है ना हमारी कंट्री के इंडिपेंडेंट होने से पहले ही आपको और इंडिपेंडेंट होने के बाद पूरे इस दौरान में नाइनटीन फोर्टीज़ और फिफ्टीज़ में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है हमारे रिलेशनशिप्स बन चुके थे हमारे बाकी कंट्रीज़ के साथ में। और वो एक एडवोकेट, एडवोकेट मतलब किसी चीज़ को बढ़ावा देने वाले, ठीक है, कि हाँ सब कंट्रीज़ को ऐसे करना चाहिए, वो एक एडवोकेट बन गए थे एफ्रो एशियन यूनिटी का। देखो ये अफ्रीकन कंट्रीज, सारा अफ्रीका जो पूरा का पूरा ये कॉन्टिनेंट है, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा कॉलोनियलिज्म हुआ था, यानी कि ये ब्रिटिशर्स और फ्रेंच और डच आके रूल कर रहे थे, ठीक है। ये कॉन्टिनेंट में जितनी कंट्रीज़ थी अभी अभी आज़ाद हुई थी, ये भी डेवलप हो रही थी, ठीक है। साथ ही के साथ में एशियन कॉन्टिनेंट, हमारा कॉन्टिनेंट में जितनी भी हमारे इंडिया हो गया, साथ ही के साथ आप मान लो म्यांमार हो गया, ये जितनी भी कंट्रीज़ थी, ये इंडोनेशिया हो गया, इंडिया एफ्रो एशियन यूनिटी को बढ़ावा दे रहा था। इंडिया क्या कहता था कि जैसे ये कॉन्टिनेंट्स हैं, जैसे कि यूरोप हो गया, नॉर्थ अमेरिका हो गया, तो ये लोग जो है जैसे अपना इतना ये डेवलपमेंट कर रहे हैं तो हम लोग भी आपस में क्लोजर टाइज रखे, हम लोग भी अपने आप को डेवलप करेंगे। तो Nehru ji Afro Asian unity के काफ़ी सपोर्ट में थे और ये एफ्रो एशियन यूनिटी ही थी जिसकी वजह से आगे चल के नैम बनता एक रास्ता हमने अपने लिए जोड़ा क्या कि हम जो है कैंप्स को फॉलो नहीं करेंगे।
इंडिया ने जो है, देखो आप guys Afro Asian unity, Afro Asian समझ गए ना, अफ्रीकन कंट्रीज़ और जो एशियन कंट्रीज़ हैं उनकी यूनिटी बनाने के लिए इंडिया ने क्या बुलाई थी, एक कॉन्फ्रेंस भी बुलाई थी। कब? मार्च 1947 में, जब हमें आज़ादी मिली भी नहीं थी तभी हमने उससे कुछ समय पहले ही, हमें आज़ादी मिलने से कुछ समय पहले ही हमने जो है ये कॉन्फ्रेंस बनाई थी और इस कॉन्फ्रेंस का नाम क्या था, एशियन रिलेशंस कॉन्फ्रेंस, ठीक है। और इस कॉन्फ्रेंस में जो है हमने काफ़ी बातचीत करी थी। साथ ही के साथ इंडिया ने हमेशा एफर्ट करा इंडोनेशिया फ्रीडम को फ्रॉम डच। इंडोनेशिया जो है गाइस उस पर डच रूल कर रहे थे, तो जब हमें आज़ादी मिल गई थी तब हम लोगों ने पूरी कोशिश करी कि जो डच लोग हैं वो इंडोनेशिया को जो है आज़ाद कर दे। ओके, उसके बाद देखो कुछ एग्जाम्पल है जो आपको प्रूव करेगा कि हाँ we were promoting the African Asian unity. सबसे पहला एग्जाम्पल है जब इंडोनेशिया पे डच रूल कर रहे थे, तो इंडोनेशिया पे डच रूल कर रहे थे, जैसे इंडिया पे ब्रिटिशर्स रूल कर रहे थे ना कॉलोनी बना के, वैसे इंडोनेशिया जो है उस पर डच रूल कर रहे थे। तो हम लोगों ने क्या करा, 1949 में इंडिया ने एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस बुलाई जिसमें इंडिया ने जो है ये इशू रखा कि अब जो है डच को भी इंडोनेशिया को फ्री कर देना चाहिए, इंडोनेशिया को भी फ्रीडम मिल जाना चाहिए। तो इसमें देखो दिखाई दिया that we are, हमने किसकी हेल्प करी, हमने कोशिश करी कि इंडोनेशिया को फ्रीडम मिले और ये हमारी यूनिटी बना रहा था इंडोनेशिया के साथ और बाकी एशियन कंट्रीज़ के साथ में। साथ ही के साथ में जब अफ्रीका का अगर आप एग्जाम्पल देखोगे तो अपार्थाइड सिस्टम चल रहा था साउथ अफ्रीका में, तो हमने उसके खिलाफ भी आवाज़ उठाई, हमने कहा कि नहीं जो है अपार्थाइड सिस्टम एंड हो जाना चाहिए। तो ये हमारी अफ्रीकन यूनिटी का एग्जाम्पल है that India अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा था कि ये नई नई जो ये कंट्रीज़ है जिन्हें आज़ादी नहीं मिली है या जिन्हें अभी अभी मिल गई है वो जो है अपने लिए आवाज़ उठाएँ और इंडिया उनकी मदद भी करा था। कौन सी? अफ्रीकन और एशियन कंट्रीज।
तो ये और
कुछ एग्जाम्पल है एफ्रो एशियन यूनिटी को बढ़ावा देने के by India. And finally guys जब नैप बन जाता है तो उसके बाद जो है एफ्रो एशियन यूनिटी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है, क्योंकि जो है गाइस जो नैम है उसमें बहुत सारी अफ्रीकन एशियन कंट्री जो है ज्वाइन करती हैं आफ्टर गेनिंग इंडिपेंडेंस। जो है जो नैम है एक ऐसा जो है आप कहो एक मीडियम बन जाता है कि जिस कंट्री को इन दोनों कंट्रीज़ के साथ में नहीं रहना, उन्हें अपना रास्ता बनाना है, तो वो नैम ज्वाइन कर सकते हैं। अब नैम कैसे बना था गाइस, तो नैम बनने की शुरुआत कहाँ से हुई थी? इंडोनेशिया की एक सिटी है बंदुंग, ठीक है। बंदुंग में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी 1955 में, जिसमें जो लीडर्स थे उन्होंने बैठ के प्रिंसिपल्स डिसाइड करे थे नैम बनाने के। और बंदुंग कॉन्फ्रेंस जो 1955 में हुई थी उसके थोड़े समय बाद जो है गाइस नैम इस्टेब्लिश हो गई थी। It led to the creation of the NAM, ठीक है। बंदुंग कॉन्फ्रेंस में जितने भी लीडर जब मिले तो बहुत सारी उन्होंने बातचीत करी, they laid down the principle जिसके बेसिस पे वो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट बनाएंगे। And Bandung conference later led to the establishment of NAM, ठीक है। नैम जब इस्टेब्लिश हो जाती है, ठीक है, यानी कि नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, उसके बाद नैम की फर्स्ट समिट होती है, पहली मीटिंग होती है 1961 में। 1961 में नैम की पहली मीटिंग होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट वन मार्कर क्वेश्चन है आपके एग्जाम का। ये कहाँ होती है? ये यूगोस्लाविया की एक सिटी है बेलग्राडे में होती है। और जो है इसके पांच फाउंडिंग मेंबर्स हैं नैम के।
जिनका नाम आप ज़रूर याद करना कि किन्होंने जो है मिलके किसके इनिशिएटिव पे नैम जो है वो बना था, ठीक है। तो यहाँ फोटो में देख सकते हो नैम के फाइव फाउंडिंग मेंबर्स एंड कुछ और important necessary details related to the NAM. तो इतना तो मैंने आपको बता दिया क्योंकि इस चैप्टर में तो हमें इतना ही जानना है नैम के बारे में, क्या कि भैया दो कैंप से दोनों कैंप को हमने ज्वाइन नहीं करा, हमने नैम एस्टैब्लिश करा और हम नैम का हिस्सा बने रहे, ठीक है। वहाँ कोल्ड वॉर में हमने नैम के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ा था, बट बाई चांस अगर कोई नैम से रिलेटेड क्वेश्चन आए तो आप आंसर कर पाओ, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दी है कि हम तो एफ्रो एशियन यूनिटी को बढ़ावा दे रहे थे कि अफ्रीकन और एशियन न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ को अपना रास्ता खुद बनाना चाहिए, ये कैंप्स का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। अभी तो हमने अपनी आज़ादी हासिल करी, अभी तो सोवरेनिटी हमें मिली है, फिर हम अपनी सोवरेनिटी यूएसए या यूएसएसआर को दे दे, तो इसलिए हमने कंट्रीज़ को परसुएट करा कि आप नैम का हिस्सा बनो। और नैम कैसे बनी, बंदुंग कॉन्फ्रेंस हुई उन्नीस सौ पचपन में, उसमें लीडर्स मिले, उन्होंने प्रिंसिपल्स लिखे नैम बनाने के। उसके कुछ समय बाद नैम स्टैब्लिश हो जाती है और नैम की फिर फर्स्ट मीटिंग होती है बेलग्राडे में 1961 में सितंबर में। ओके, तो चलो अब हमने पढ़ लिया ये एफ्रो एशियन यूनिटी के बारे में। अब गाइस हमने इंडिया के फॉरेन रिलेशंस देख लिए कि हमने अपनी फॉरेन रिलेशन की शुरुआत कैसे करी। हमने कहा कि हम कैंप का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम जो है क्या करेंगे, अपना रास्ता खुद बनाएंगे, नैम को फॉलो करेंगे। अब हम पढ़ेंगे कि हमारे नेबर्स के साथ हमारे क्या रिलेशंस थे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे peace and conflict with China और फिर हम पढ़ेंगे पाकिस्तान का केस। तो आज के समय पे जैसा हमारा चाइना से रिलेशनशिप है गाइस, जब हमें इंडिपेंडेंस मिली थी तब हमारा रिलेशनशिप वैसा नहीं था चाइना से। इनफैक्ट चाइना तो हमें ऐसा लगता था कि हमारा बहुत अच्छा दोस्त है, नारे लगते थे हिंदी चीनी भाई भाई के, ठीक है। जब हमारा जो है जैसी हमें आज़ादी मिली थी तो हमें लगा था चाइना तो एक काफ़ी अच्छा दोस्त है, ठीक है। इवन जवाहरलाल नेहरू जी को बहुत ट्रस्ट था चाइना पे, उन्हें लगता था कि चाइना जो है काफ़ी फ्रेंडली रहेगा हमारे साथ में और चाइना हमारा अच्छा फ्रेंड होगा, ठीक है। तो धीरे धीरे आप आगे बढ़ते रहोगे चाइना ने क्या करा था, ठीक है। तो जैसा हमारा पाकिस्तान के साथ रिलेशनशिप था, जैसे ही हम फ्री हुए वैसा रिलेशनशिप हमारा चाइना के साथ नहीं था। इवन चाइना और हमारी जो रिलेशनशिप था इंडिपेंडेंस के बाद काफ़ी फ्रेंडली नोट पे शुरू हुआ था, फिर धीरे धीरे चाइना ने अपने रंग दिखाए थे, ठीक है। अब चाइना जो है रेवोल्यूशन हुआ था चाइना में, मैंने आपको बताया था राइज ऑफ क्या हो गया था, कम्युनिस्ट चाइना। चाइना में रेवोल्यूशन हुआ था 1949 में और चाइना क्या बन गया था, एक कम्युनिस्ट चाइना। कम्युनिज्म तो अभी तक समझ चुके होगे आप लोग, डेफिनेशन मुझे बता दो कमेंट सेक्शन में। चाइना क्या बन गया था, communist China, communist government China में स्टैब्लिश हो गई थी। अब देखो, अब चाइना की जब ये कम्युनिस्ट गवर्नमेंट इस्टेब्लिश हुई तो इंडिया ने उसको जो है रिकॉग्नाइज करा। अब देखो कोई भी कंट्री में अगर ऐसा कुछ होता है ना, कोई रेवोल्यूशन हो और कुछ चेंजेस आए, तो अब बाकी कंट्रीज उनको कैसा डील कर रही है बहुत मैटर करता है, ठीक है। जैसे हमने इंडिया फ्री हुए, हमने डेमोक्रेसी अडॉप्ट करी, तो हमारे सामने इतनी सारी चॉइसेस थी कि हम नैम बना ले, हमारे अपने बहुत सारे फ्रेंड्स थे, हमारे पास यूएसएसआर था जो चाह रहा था हम उनके साथ आ जाए, हमारे पास यूएसए था जो चाह रहा था हम उनके साथ आ जाए। तो recognition by other countries is very important. तो जब चाइनीज़ कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन हुआ 1949 में, वैसे तो उस समय पे कोल्ड वॉर चल रहा था, तो इस समय पे जब चाइना ने क्या करा, कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन करा, चाइना में कम्युनिस्ट गवर्नमेंट इस्टेब्लिश हुई, तो इंडिया ने उस कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को इस जो है पहचान दी, रिकॉग्नाइज करा, ठीक है। और जो है हम लोगों ने चाइना के साथ मिलके जो है, जो उस समय पे चाइना के प्रीमियर थे झाओ एनलाई, उनके साथ मिलके हमारी बड़ी अच्छी फ्रेंडशिप चल रही थी चाइना के साथ में, हमने उनके साथ जो है five principles of peaceful coexistence का एक अग्रीमेंट साइन कर दिया। हमने कहा चाइना हमारा नेबर है, तो क्यों ना इस नेबर के साथ एक अच्छे रिश्ते के साथ शुरुआत करी जाए, अच्छे रिलेशंस हो हमारे, तो उन रिलेशंस को हम कैसे रखेंगे उसके लिए हमने एक एग्रीमेंट साइन कर दिया चाइना के साथ में, जिसे हमने क्या कहा, पंचशील एग्रीमेंट, ठीक है। अब वो पंचशील एग्रीमेंट किसके बीच में साइन हुआ था, देखो पंचशील एग्रीमेंट साइन हुआ था between India and China. India के लीडर तब कौन थे, प्राइम मिनिस्टर नेहरू थे, और साथ ही के साथ चाइनीज़ के जो लीडर कौन थे उस समय पे, झाओ एनलाई। ये साइन कब हुआ था, 29 अप्रैल 1954 को। तो ये जो है इसमें काफ़ी सारी बातें लिखी गई थी जिसमें हमने कहा कि ये सब चीज़ों को अगर हम फॉलो करेंगे तो इंडिया और चाइना का जो रिश्ता है वो और ज़्यादा मजबूत होगा। जो नेहरू जी थे उन्हें लगता था कि चाइना एक अच्छा नेबर है और वो चाइना की इंटेंशंस के बारे को जो है अच्छे से समझ नहीं पाए थे। बट वहीं पे जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे गाइस, जिन्होंने हमारे नेशनल इंटीग्रेशन का इतना बड़ा रोल परफॉर्म करा था, उन्हीं की वजह से जो है उन्होंने हर एक राजा से जाके इंस्ट्रूमेंट ऑफ ओकेशन पे साइन कराया। आप challenges of nation building chapter में पढ़ चुके हो कितना बड़ा डॉन्टिंग एंड आपको हिस्टोरिकल रोल सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने परफॉर्म करा कि पूरा की पूरी सभी कंट्रीज़ को इंडियन यूनियन में उन्होंने मर्ज करवाया। तो उनको जो है शक था चाइना के ऊपर, उन्हें पता था चाइना अभी अच्छा बनने की एक्टिंग कर रहा है, बाद में चाइना जो है दिखा देगा अपना असली रूप। तो उन्होंने जो है कई बार जो है वार्निंग दी कि ये चाइना ना अभी अच्छा बन रहा है, शायद बाद में चाइनीज़ एग्रेशन हमारे साथ हो सकता है। बट नेहरू जी को ऐसा नहीं लगता था, नेहरू जी को लगता था it is unlikely, ऐसा नहीं होगा, चाइना थोड़ी कुछ कर रहा है। तो उन्हें ऐसा नहीं लगता था। इवन उस समय पे गाइस जो हमारे बॉर्डर था, जो चाइना से मिल जो है साथ हम बॉर्डर शेयर करते थे, वहाँ पे मिलिट्री भी नहीं थी, वहाँ पे पैरामिलिट्री फोर्सेस लगी हुई थी, फोर्स थी, नॉट इंडियन आर्मी वहाँ नहीं थी, पैरामिलिट्री फोर्स वहाँ पे थी।
जो है पैरामिलिट्री
तो इतना ट्रस्ट था जो है जवाहरलाल नेहरू जी को कि नहीं चाइना से हमें इतना डरने की ज़रूरत नहीं है, अभी हमें पाकिस्तान से डील करना है। तो उस समय पे हमने अपने बॉर्डर्स को भी इतना सिक्योर नहीं करा हुआ था चाइना की तरफ से, हमने वहाँ बस पैरामिलिट्री फोर्स लगा रखी थी। और वैसे तो जो है जो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी उन्होंने वॉर्न करा था, ठीक है। अब वाओ फाइव पंचशील एग्रीमेंट हमने क्या लिखा था, पंचशील एग्रीमेंट में क्या था ये जान लो। तो पंचशील एग्रीमेंट में हमने कहा कि we will do mutual respect for each other territorial integrity and sovereignty, यानी कि इंडिया की जो टेरिटरी है, इंडिया अपनी टेरिटरी में जो कर रहा है, इंडिया अपनी सॉवरेनिटी, इंडिया अपनी कंट्री कैसे चला रहा है, और चाइना अपनी टेरिटरी में क्या कर रहा है, चाइना अपनी कंट्री कैसे चला रहा है, इसकी हम म्यूचुअल रिस्पेक्ट करेंगे, हम एक दूसरे के मामले में दखलंदाजी नहीं करने वाले हैं, ठीक है। इंडिया को जैसे अपनी टेरिटोरियल इशूज़ को डील करना है इंडिया करे, इंडिया को जैसे अपनी गवर्नमेंट चलानी है इंडिया चलाए। वहीं पे चाइना को जैसे अपनी टेरिटरी को जो है डील करना है डील करे, और चाइना को जैसे अपनी गवर्नमेंट चलानी है चलाए। इंडिया चाइना एक दूसरे को जो है दखलंदाजी नहीं करेंगे।
म्यूचुअल नॉन अग्रेशन, हम एकदम से ऐसा अग्रेशन नहीं करेंगे, अगर कोई बात होती है तो चुपचाप उसे डील करेंगे। Non interference in internal affairs, और कोई इंटरनल अफेयर्स, अगर इंडिया में कोई इंटरनल बात चल रही है, जैसे हमारे यहाँ इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन चल रहे थे उस समय पे, और बहुत कुछ इंडिया में चल रहा था, रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट हो रहा था, ठीक है, तो चाइना हमारे मामले में नहीं बोलेगा, ना ही हम चाइना के अंदर जो चल रहा है उसके मामले में बोलेंगे। इक्वालिटी एंड म्यूचुअल बेनिफिट्स, हम कोशिश करेंगे इक्वालिटी लाएं और बेनिफिट शेयर करें, और पीसफुल कोएग्जिस्टेंस होनी चाहिए, इंडिया और चाइना जो है एग्जिस्ट करेंगे इस वर्ल्ड में। ये पंचशील एग्रीमेंट के बाद हमने डिसाइड कर लिया।
ओके गाइस, तो
तो ये था पंचशील एग्रीमेंट। ये पांच बातों को डिसाइड करके चाइना और इंडिया ने कर दिया एक एग्रीमेंट साइन, ठीक है। अब पंचशील एग्रीमेंट तो हमने साइन कर दिया था, और उसके बाद सिचुएशंस ऐसी इमर्ज हुई कि तब हमें और सभी को जो है चाइना की रियलिटी समझ में आ गई कि अरे नहीं भैया, हम गलत समझ रहे थे, ये दोस्त वोस्त नहीं है, दोस्त बनने की एक्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो भैया शुरुआत होती है तिब्बत से, ठीक है। जब तिब्बत पे जो है इन्वेजन कर देता है कौन, चाइना। देखो अब तिब्बत के बारे में समझते हैं। तिब्बत की लोकेशन देखिए मैप पे, ये इंडिया है, नेपाल है और यहाँ है हमारा तिब्बत, ठीक है। अब तिब्बत को हमेशा से ही चाइना क्या कहता है कि तिब्बत जो है चाइना का है, ठीक है। तिब्बत कई बार हिस्ट्री में जो ऐसा हुआ है कि चाइना ने कई बार तिब्बत को कंट्रोल करा और कई बार तिब्बत जो है फ्री नेशन भी रहा। बट चाइना अब क्या करता है, कौन से साल की बात है आपको याद रखना है, फिफ्टी में क्या होता है, चाइना ना तिब्बत का कंट्रोल ले लेता है, ठीक है।
तो 19
चाइना तिब्बत के ऊपर पूरा का पूरा कंट्रोल करना स्टार्ट कर देता है। और जो बहुत सारी तिब्बतियन पॉपुलेशन थी उन्होंने इस टेक ओवर को अपोज करा because they wanted to remain the independent country. उन्हें इंडिपेंडेंट, उन्हें आज़ाद रहना था, उन्हें चाइना के अंडर में नहीं आना था, चाइना से कंट्रोल में नहीं रहना था उन्हें, तो उन्होंने इस चीज़ को अपोज करा। इवन इंडिया, अगर हम अपनी बात करें तो हमने भी चाइना को जो है ना परसुएड करा कि नहीं भैया जो है तिब्बत की जो है आप इंडिपेंडेंस को जो है रिकॉग्नाइज करिए, तिब्बत को ऐसे कंट्रोल मत कीजिए। हमने अपनी तरफ से कोशिश करी कि हम परसुएड करें चाइना को कि ऐसे तिब्बत को कंट्रोल मत करो। बट गाइज हम पूरा बहुत खुलकर नहीं बोल पाए इस चीज़ को, क्यों? क्योंकि अभी मैंने पंचशील एग्रीमेंट आपको पढ़ाया और पंचशील एग्रीमेंट के क्लॉज के अकॉर्डिंग हम तो जो है एग्रीमेंट साइन कर चुके थे चाइना के साथ में 1954 में, क्या कि भैया हम एक दूसरे की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को जो है रिस्पेक्ट करेंगे, यानी कि चाइना अपनी टेरिटरी में जो कर रहा है और इंडिया अपनी टेरिटरी में जो कर रहा है हम दखल अंदाजी नहीं करेंगे। अब जब टेरिटरी जो है बना ली चाइना ने, किसको, तिब्बत को अपनी टेरिटरी में ले लिया, उस पर कंट्रोल कर लिया, तो हम बहुत लिमिटेड अपना तरफ से जो है बोल पाए उस इशू के ऊपर, हम ज़्यादा आवाज़ नहीं उठा पाए, हमने बस परसुएड करने की कोशिश करी चाइना को। और चाइना ने क्या कहा, चाइना ने हमें और को एज अ फ्रेंड, तब तो हमारे से फ्रेंड की तरह ही रह रहा था चाइना, तो हमने चाइना को कहा भी कि नहीं हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, तो चाइना ने हमें जो है ना ऐसा आप कहो कि बिलीव कराया कि नहीं नहीं हम तो ना तिब्बत को ऑटोनॉमी देंगे, हम तिब्बत को ऐसा पूरा कंट्रोल नहीं कर लेंगे, हम तिब्बत को काफ़ी पावर्स देंगे कि नहीं ऐसा नहीं है कि पूरा ऐसा हम पूरा अपना राज बिठा देंगे तिब्बत पे, हम अपनी तरह से तिब्बत को ऑटोनॉमी देंगे, जो उन्होंने नहीं दी। इंडिया को ऐसा कहा था देंगे, ठीक है, बट अब हम उसमें कुछ नहीं कर सकते थे, हम तो एग्रीमेंट साइन कर चुके थे। अब जो 1956 आता है, तिब्बत के ऊपर कंट्रोल कर लिया था किसने, चाइना ने, तो तिब्बतियन स्पिरिचुअल लीडर, जो तिब्बत के स्पिरिचुअल लीडर है दलाई लामा, वो भी झाओ एनलाई के साथ इंडिया आते हैं, ठीक है।
चाइनीज़ विजिट होती है इंडिया में, झाओ एनलाई आते हैं चाइना के प्रीमियर, और यानी कि आप मान लो चाइना के जो लीडर थे और साथ ही में तिब्बत के जो लीडर थे दलाई लामा, वो इंडिया आते हैं। और फिर वो उस समय पे इंडिया आके नेहरू जी को तिब्बत के सिचुएशन के बारे में बताते हैं कि तिब्बत में कितना ज़्यादा चाइनीज़ कंट्रोल हो रहा है, चाइना जो है तिब्बत को जो है कोई ऑटोनॉमी नहीं दे रहा है। और इंडिया को चाइना ने क्या कहा था कि नहीं, वो जो है तिब्बत की सिचुएशन को अच्छी रखेगा, तिब्बत के लोगों को कोई दुख नहीं होगा, कोई उन्हें प्रॉब्लम नहीं होगी, उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा, उन्हें ऑटोनॉमी दी जाएगी। What is autonomy? कुछ पावर्स दी जाएंगी। बट दलाई लामा जी बताते हैं कि कोई भी पावर जो है नहीं दी जा रही थी तिब्बत में लोगों को, और जो है चाइना अपना कंट्रोल कर रहा था। तो ये बात नेहरू जी को पता चलती है। और साथ ही के साथ 1958 में क्या होता है, 1958 में तिब्बत के लोग आर्म्ड अपराइजिंग यानी कि आर्म्ड स्ट्रगल मूवमेंट लॉन्च होता है विद वेपन्स, ठीक है, आर्म्ड स्ट्रगल लॉन्च कर देते हैं अगेंस्ट चाइनाज ऑक्यूपेशन। तिब्बत के लोग सब इकट्ठे आके क्या करते हैं, काफ़ी सारे लोग तिब्बत के चाइना के खिलाफ आंदोलन लॉन्च कर देते हैं कि उन्हें चाइना के साथ नहीं रहना है, उन्हें तिब्बत को फ्री नेशन बनाना है। 1958 से ये स्ट्रगल जो है वो शुरू हो जाता है। एंड then guys 1959 में क्या होता है, जो तिब्बत के स्पिरिचुअल लीडर दलाई लामा है अपने बहुत सारे फॉलोअर्स के साथ इंडिया आ जाते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे लोग तिब्बत से इंडिया आके सेटल होना स्टार्ट कर देते थे क्योंकि वो चाइना के कंट्रोल में तिब्बत में नहीं रह पा रहे थे, तो वो जो है इंडिया आना स्टार्ट कर देते हैं। इंडिया में बहुत सारे तिब्बतियन रेफ्यूजी आ जाते हैं और इंडिया ने उन्हें शेल्टर दिया और इंडिया ने तिब्बतियंस को जो है अपनी कंट्री में, हमारी कंट्री में अगर आप दिल्ली में देखो तो दिल्ली में भी बहुत ह्यूज सेटलमेंट है तिब्बतियन पॉपुलेशन की। एंड हिमाचल प्रदेश अगर हम देखें वहाँ पे धर्मशाला जो है वहाँ पे लार्जेस्ट people की, ठीक है, तो वो तिब्बत से कहाँ आ जाते हैं, वो इंडिया आ जाते हैं जब चाइना टेक ओवर कर लेता है तिब्बत को, ठीक है।
Tibetan
और 1950 से 1960s में बहुत सारी इंडिया की पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, जैसे कि socialistic party and the Jana Sangh, जिन्होंने सपोर्ट करा कि भैया तिब्बत को आज़ादी जो है मिल जानी चाहिए, तिब्बत की इंडिपेंडेंस के लिए इंडिया को भी हेल्प करनी चाहिए, उन्होंने इस चीज़ को सपोर्ट करा, ठीक है। तो दलाई लामा जी अब इंडिया आ गए थे एंड दलाई लामा जी इंडिया में धर्मशाला में अपनी सेटलमेंट जो है वो सेटल हो जाते हैं इंडिया में और उनके बहुत सारे फॉलोअर्स आते हैं। बुक में फोटोज़ दी गई हैं कैसे दलाई लामा जी आ रहे हैं अपने फॉलोअर्स के साथ में इंडिया में, ठीक है। अब इंडिया में दलाई लामा जी आ गए, तिब्बतियन बहुत सारे इंडिया में आ गए और इसके बाद से गाइस ये रीज़न था और एक और रीज़न था जिसकी वजह से चाइना और इंडिया का जो रिलेशनशिप है उसको आप देखो कि चाइना की जो रियलिटी है बिल्कुल इंडिया के सामने आ जाती है और चाइना और इंडिया का वॉर हो जाता है, ठीक है। तो चलो देखते हैं आगे का जो है Chinese invasion 1962। So, so many Tibetans took political asylum in India. Dalai Lama ji भी इंडिया आ गए, उनके बहुत सारे फॉलोअर्स इंडिया में और धर्मशाला लार्जेस्ट सेटलमेंट बन गई टिबेटियंस की इन इंडिया। ओके, तो ये सब हुआ तिबेटियन इन्वेजन के बाद, ठीक है, जब तिब्बत को जो है क्या कर लिया, कॉन्कर कर लिया चाइना ने। अब उसके बाद अब हमें अपना नेक्स्ट टॉपिक करना है, that is the Chinese invasion 1962, जब उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने हमारे ऊपर अटैक करा, ठीक है। देखो हमें तो ये लग रहा था चाइना हमारा बहुत बढ़िया दोस्त है, चाइना हमारे साथ दगाबाजी नहीं करेगा। हमने अपने जो बॉर्डर्स थे वहाँ भी उनको अच्छे तरीके से गार्ड नहीं कर रखा था, because हमें लग रहा था हिंदी चीनी बाई बाई भैया चाइना तो हमारा दोस्त है, ये थोड़ी हमारे को कुछ कहने वाला है। तो कुछ रीजंस ऐसे हुए जिसकी वजह से चाइना हमारे पे अटैक कर देता है। पहला तो चाइना ने ये अपना रीज़न बना लिया, खुद से उसने ऐसी बात बना दी क्या कि भैया ये जैसे ही हमने तिब्बतियंस इतने सारे इंडिया में आए एंड जो है we gave political asylum to them, तो चाइना ने क्या बोला कि भाई इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया एंटी चाइनीज़ एक्टिविटीज़ कर रहा है, इंडिया जो है चाइना के खिलाफ जा रहा है, तिब्बतियंस को अपने यहाँ पे शेल्टर देंगे, इसने ये कहना शुरू कर दिया चाइना ने। दूसरा, चाइना ने एक बॉर्डर डिस्प्यूट जो है उसको ऑन कर दिया। Now what border dispute कहने लगा कि जो कॉलोनियल टाइम्स में बॉर्डर जो मार्क्ड हैं कंट्रीज़ के, जिस तरीके से बॉर्डर बाउंड्रीज मार्क्ड हैंगी वो अब सही नहीं है, ठीक है। अब कॉलोनियलिज्म एंड हो गया, ब्रिटिशर चले गए, तो हम बाउंड्रीज भी दोबारा मार्क करेंगे। And Indians were like why, ऐसा क्यों करें भाई हम, अच्छी खासी हमारी कंट्री की बाउंड्रीज मार्क्ड है। और सेकेंडली अब ये समय पे हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट वेलफेयर पे ध्यान देना है, जब हमारी बाउंड्रीज मार्क्ड है, कॉलोनियल टाइम्स में जो मैटर सेटल हो गए हो गए ना, अब हम आगे के इशूज़ को देखते हैं। बट चाइना नहीं मानता, चाइना ना हमारे दो ऐसे एरियाज, मेजर टू एरियाज को जो है कहना शुरू कर देता है कि ये उसका है, ठीक है। दो एरियाज पे अपना क्लेम जो है कहना शुरू कर देता है चाइना। वो दो मेजर एरियाज कौन से हैं, ये एक मैप है, इससे आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो इस चीज़ को। This map is not for the scale, scale के हिसाब से नहीं है, बट येस आपको अगर समझना है तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा इस मैप से। हमारे दो एरियाज, इंडिया के दो एरियाज, पहला अक्साई चिन एरिया, ठीक है, जो हमारा लद्दाख में है, जम्मू एंड कश्मीर में है, और दूसरा हमारा एरिया यहाँ पे देखो अरुणाचल प्रदेश है। आज के समय का जो अरुणाचल प्रदेश है, पहले वो नेफा था, ठीक है, North Eastern Frontier Agency, NEFA, one marker question है, एग्जाम में आ सकता है। तो अरुणाचल प्रदेश पहले नेफा था, तो अरुणाचल प्रदेश का ही आपको नेफा का काफ़ी सारा हिस्सा, जैसा इस मैप में मार्क्ड भी है, इतने सारे हिस्से को ये कहना शुरू कर देता है कौन, ये चाइना, कि अरुणाचल प्रदेश का ये सारा हिस्सा चाइना का है, और कहता है अक्साई चिन भी मेरा है, दोबारा बाउंड्रीज मार्क करें। एंड लाइक क्यों भाई, हमारे हैं ये, तुम क्यों हम बाउंड्रीज दोबारा मार्क करें, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, हमने सीधा चाइना को कह दिया, ठीक है। और इस दौरान चाइना क्या करना शुरू कर देता है, हमें तो लग रहा था भाई हमारा दोस्त है, और हमसे दगाबाजी शुरू हो जाती है चाइना की। चाइना हमारे दोनों इन एरियाज़ को तो क्लेम कर ही रहा था बिटवीन 1957 से 59, ठीक है, 57 से 59 के बीच में चाइना ने क्या करा, हमारा जो ये अक्साई चिन वाला एरिया था वहाँ पे इसने क्या करा, हमारे अक्साई चिन वाले एरिया में स्ट्रेटेजिक रोड बनानी शुरू कर दी। भैया ये रोड बना रहे, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, हमारे लीडर्स को पता नहीं।
इंडियंस को अभी नहीं भनक थी कि यहाँ पे ये सब हो रहा है, ठीक है। आपकी बुक में कार्टून दे रखा है, वहाँ रोड रोलर चल रहा है, देख सकते हो आप, वहाँ पे वो सड़क बनते हुए एक फ़ोटो दे रखी है। तो वो वही चीज़ दिखा रहे हैं कि we were not aware that, और वहाँ पे रोड बनने का काम इन्होंने शुरू करवा दिया चाइनीज़ ने, और वो रोड क्यों बना रहे थे, चाइना को कनेक्ट करने के लिए अक्साई चीन से इन्होंने रोड बनवानी शुरू कर दी। एंड जब ये बात पता चली तो फिर इंडियन आर्मी और जो है चाइना के बीच में स्किरमिशेस हुए। आपकी बुक में आप यहाँ देख सकते हो स्किरमिशेस। स्किरमिशेस मतलब एक फुल स्केल वॉर नहीं हुआ, बट बैटल्स होनी शुरू हो गई, भैया हम क्यों तुम्हें रोड बनाने देंगे अपने एरिया में, और बड़े बड़े लीडर्स बैठ के डिस्कशन करने लग गए कि क्यों चाइना ऐसा कर रहा है, जो है वर्ल्ड लेवल पे आपको या आपको कंट्री लेवल पे हम लोगों का पंचशील भी साइन हो रखा था, हमारी बातचीत शुरू हो जाती है, ठीक है। और साथ ही के साथ जो स्किरमिशेस थे between the two countries took place. Skirmishes मतलब आप सर्च कर सकते हो, देखो एनसीईआरटी में ऐसे वर्ड्स डाल दिए जाते हैं, अगर मतलब ना समझो तो समझ में ना। स्किरमिशेस मतलब बैटल आप कह लो, बट वो फुल स्केल वाला वॉर नहीं हुआ, ठीक है। तो भाई तुमने रोड बनाई तो उस पर जो है हमारी आर्मी ने रिस्पॉन्ड करा। अब ये जो समय था गाइस 1957-59 रोड बनी, अब 1960 आ गया था, 1960। अब पूरे 1960 में पूरी दुनिया की नज़र कहाँ थी, और शायद अगर आप बुक वन पढ़ रहे होते तो आपकी भी नज़र वहाँ होती। क्यूबन मिसाइल क्राइसिस गाइस, अभी जिन बच्चों का कोल्ड वॉर डिलीट हुआ है, I don't know cold war हमारा डिलीट हो गया, बट कोल्ड वॉर बहुत इंपॉर्टेंट है। कोल्ड वॉर हमारा हर एक चैप्टर में काम आता है, ठीक है। तो मैं हमेशा आप लोगों को कोल्ड वॉर से रिलेटेड नॉलेज हर एक चैप्टर में कवर करा रही हूँ कि तुम्हें ये ना लगे अरे ये क्या बात आ गई है, ठीक है। तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस ना हो, ठीक है। अब पूरी दुनिया की नज़र तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस पे थी 1960 के दौरान पे। क्या हुआ क्यूबन मिसाइल क्राइसिस क्या था, चलो ये भी समझ लेते हैं, कोई बात नहीं, जितनी नॉलेज लेंगे उतना हमारे लिए अच्छा है, ठीक है। अब क्यूबा क्या है, अलायंस सिस्टम चल रहा था कोल्ड वॉर में, पता है ना सबको अच्छे से। कोल्ड वॉर में क्या हो रहा था, सब अपने अपने गैंग बना रहे थे। यूएसए अपना गैंग बना रहा था, यूएसए का गैंग का नाम था नेटो, सेंटो, सीएटो, ये यूएसए के गैंग्स थे। और हमारा यूएसएसआर के गैंग का नाम क्या था, वॉर्सो, ठीक है। तो दोनों अपने गैंग्स बना रहे थे। तो यूएसए जो है उसके नीचे आपने एक आइलैंड नेशन देखा होगा, क्यूबा। क्यूबा। क्यूबा जो आइलैंड नेशन है वहाँ पे क्या होता है, क्यूबा आइलैंड नेशन में वो सोवियत यूनियन का दोस्त था, ठीक है। वहाँ पे भी कम्युनिज्म चलता था, सोवियत यूनियन का दोस्त था बहुत अच्छा क्यूबा। तो ये सोवियत यूनियन क्या करता है क्यूबा में, क्यूबा कहाँ है, क्यूबा की अगर आप लोकेशन देखोगे बिल्कुल अमेरिका के नीचे। सोवियत यूनियन क्यूबा में भेजना शुरू कर देता है क्या अपने न्यूक्लियर वेपन्स, ठीक है। अब अगर क्यूबा के अंदर जो है अगर मिसाइल्स लग जाते तो मतलब आप ये समझो कि अमेरिका बिल्कुल गन पॉइंट पे, जैसे कोई इंसान होता ना वैसे अमेरिका बिल्कुल डायरेक्ट रेंज पे होता। किसके, सोवियत यूनियन के। कोल्ड वॉर चल रहा था, आपस में ये लोग बस बम नहीं फेंक रहे थे, लड़ाई पूरी चल रही थी, बम नहीं फेंके जा रहे थे, बट आपस में आंखों आंखों में इनकी लड़ाई हो रही थी। वो अपनी मिलिट्री इकट्ठी कर दी, वो अपनी मिलिट्री, वो अपने मेंबर्स, वो अपने मेंबर्स, ऐसी लड़ाई चल रही थी। तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस एक हॉट पॉइंट बन गया था, पूरे दुनिया की नज़र क्यूबा के ऊपर थी कि अगर क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के दौरान कुछ हो गया तो वर्ल्ड वॉर थ्री हो सकता है।
तो ये हॉट पॉइंट माना जाता है Cuban missile crisis cold war का, वरना कोल्ड वॉर में तो सब कुछ था, ठीक है भैया, ये कोल्ड कोल्ड वॉर लड़ रहे हैं, इतनी टेंशन की बात नहीं, बट क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के टाइम पे सबको बहुत डर लग गया था। अब इस ये जो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस था, डरो मत, ये मामला सेटल हो जाता है। जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है वो बहुत स्ट्रिक्ट वे में जो है सोवियत यूनियन को कहते हैं कि नहीं, आप जो है यहाँ पे कोई मिसाइल्स नहीं भेजोगे, और वो बहुत सीरियस वार्निंग्स दे देते हैं, और सोवियत यूनियन भी फिर मान जाता है, सोवियत यूनियन अपने वापस बुला लेता है मिसाइल। सबकी नज़रें तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस पे थी, इसलिए मैंने तुम्हें बताया, देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट इशू हो गया था क्रिएट वर्ल्ड में। और यहाँ चाइना ने धीरे धीरे, जब वहाँ क्यूबन मिसाइल क्राइसिस चल रहा था, यहाँ धीरे धीरे चाइना ने हमारी कंट्री पर अटैक करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो कब की बात है? अक्टूबर 1962 की अटैक की बात हो रही है ये, जो हमारे डिस्प्यूटेड रीजन हो गए, जिसको ये कह रहा था हमारा है, ठीक है, जिसने का चाइना ने कहना शुरू कर दिया उसका है। तो वहाँ पे चाइना ने सबसे पहले एक अटैक करा हमारे पे। जैसे वेव्स होती है ना, first wave, second wave, third wave, वैसे इसने अटैक करना शुरू कर दिया। फर्स्ट वेव आई हमारे अटैक की जो एक हफ्ते तक चली। अक्टूबर में 1962 में इन्होंने दोनों एरिया से चाइना ने हमारे पे अटैक कर दिया, ठीक है। और कई सारे की एरियाज अरुणाचल प्रदेश के चाइना ने इस दौरान ऑक्यूपाई भी कर लिए थे, ठीक है, चाइनीज़ आर्मी ने। क्यों गाइस? क्योंकि आपको याद है जवाहरलाल नेहरू जी को लग रहा था चाइना हमारे को अनलाइकली है चाइना से कोई भी डर, तो हमारे जो बॉर्डर्स थे वो हेविली गार्डेड नहीं थे, ठीक है, जैसे आज के समय पे गार्डेड होते वैसे नहीं थे, ठीक है। और हम अभी अभी आज़ादी हुई थी and we were developing our military at that time, और हमने गार्ड गार्ड नहीं करा बॉर्डर्स को, तो उस चक्कर में हमें बहुत प्रॉब्लम हुई। आ गए ये अपना अटैक करने के लिए और दोनों ही एरियाज़ में अटैक करना शुरू कर दिया। एक हफ्ते तक अटैक चला, उसमें अरुणाचल प्रदेश के काफ़ी सारे एरियाज़ को इन्होंने ऑक्यूपाई कर लिया। उसके बाद भी ये नहीं रुके, उसके बाद इन्होंने फिर से हमारे ऊपर अटैक करा। सेकेंड वेव ऑफ अटैक अगले महीने आ गई, अक्टूबर था तो सोच लो नवंबर में इन्होंने फिर से अटैक कर दिया होगा। और इस समय में इन्होंने जो है गाइस ऐसा अटैक हमारे पे करा कि जब इंडिया की मिलिट्री जो है वेस्टर्न फ्रंट पे इनको संभाल रही थी, तो ये क्या, ये हमारे असम प्लेन्स तक पहुंच गए थे चाइनीज़ आर्मी, ठीक है। फाइनली जो है गाइस हम ये वॉर हार जाते हैं और चाइना हमारे एरियाज़ को कंट्रोल कर लेता है और जो है चाइना डिक्लेयर कर देता है unilateral cease fire and finally इसके ट्रूप्स जो है वापस चले जाते हैं, जो इन्वेजन से पहले जाते हैं वहाँ वापस चले जाते हैं। और जो है वर्ल्ड में क्या होता है, आ, इंडिया जो है हार जाता है ये वॉर चाइना से, ठीक है। अब ये जब वॉर हम हारते हैं गाइस, तो अब इसके कॉन्सिक्वेंस आगे हमने पढ़ने हैं। और ये समझो आप कि इस वॉर में जब हमें लड़ना था चाइना से, तो उस समय पे हमें क्या करना पड़ा, हमें मिलिट्री एड लेने, हमें मदद मांगने के लिए यूएसए और ब्रिटेन पे भी जाना पड़ा था, जो हमारे लिए जो है सही नहीं था। क्यों? क्योंकि हम लोगों को अभी तो हमने ब्रिटेन से आज़ादी हासिल करी थी, ठीक है, और हमें उन्हीं से मदद मांगने जाना पड़ा, उनकी मिलिट्री की हमें मदद लेनी पड़ी। यूएसए जिसका अलायंस का हिस्सा हम नहीं बनना चाहते थे, उससे भी हमें मदद लेनी पड़ी because of this China, क्योंकि इसने हमारे पे अटैक करा था, ठीक है। तो ये हुआ था।
क्या बोला जाता है इसको? The Chinese invasion of 1962। इस वॉर में हम हार गए थे because we were not prepared at that time, ठीक है। क्यों नहीं थे हम प्रिपेयर? उसके भी बहुत सारे रीज़न है गाइस। हमें चाइना फ्रेंडली लग रहा था जो नहीं था, ठीक है। हमने मिस कैलकुलेट करा चाइनीज़ इंटेंशन को। जवाहरलाल नेहरू जी को लगा था कि नहीं चाइना एक अच्छा दोस्त साबित होगा, बट वो नहीं होता है। तो चलो अब पढ़ते हैं direct consequences of the Chinese invasion, या फिर जब हम इस वॉर को हार जाते हैं उसका कॉन्सिक्वेंस आते हैं हमारी कंट्री में, ये हमें पढ़ना है। ये एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन की तरह आता है। तो पाँच से छः कॉन्सिक्वेंसेस है इसके, जिससे हमारी कंट्री का पूरा पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर भी चेंज हो गया था। तो पहला कॉन्सिक्वेंस ये हुआ कि हमें मदद लेने के लिए जाना पड़ा ब्रिटेन पे और अमेरिका पे, यानी कि यूएसए पे, ठीक है। अब जब हमने उनसे मदद मांगी है तो आपको याद होगा अभी अभी तो हमें आज़ादी मिली है, ठीक है, ब्रिटेन से, और उन्हीं से मदद मांगने जाना पड़ा हमें, अमेरिका से मदद मांगने जाना पड़ा। और हम क्या कह रहे थे, हमें नॉन अलाइनमेंट फॉलो करना है, तो हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन थी। और जब हम वॉर हारे तो पूरे वर्ल्ड स्टेज में हमारी इमेज डॉन्ट हो गई हमारी। अब इस वॉर में तुम्हें यह लग रहा होगा कि मैंने तुम्हें बार बार कहा है कि भाई सोवियत यूनियन तो हमारा बड़ा अच्छा दोस्त था, सोवियत यूनियन हमारा बड़ा अच्छा दोस्त था, तो सोवियत यूनियन ने हमारी हेल्प क्यों नहीं करी जब चाइना ने हमारे पे इन्वेट करा?
इमेज
तो यही होता है कि हमारा पक्का दोस्त, ठीक है, हमारा best friend type Soviet Union इस समय पे चुप रहता है जब चाइना हमारे पे अटैक करता है। क्यों चुप रहता है? क्योंकि देखो चाइना में कम्युनिज्म चल रहा था, कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन चाइना का, समझ गए, सोवियत यूनियन भी कम्युनिज्म वाला, तो सोवियत यूनियन इस मामले में न्यूट्रल रहा, ठीक है। तो ये चीज़ हमें समझ में आ गई है अब सोवियत यूनियन की न्यूट्रल लेने से, और जहाँ हमें यूएसए पे जो है एड मांगने जाना पड़ा, तो इससे हमें ये समझ में आया कि भैया अब अगर हमें वर्ल्ड में इंडिपेंडेंट रहना है तो हमें अपनी मिलिट्री ताकतवर करनी पड़ेगी, हमें खुद अपनी मिलिट्री को अपना स्ट्रॉन्ग करना है कि कोई हम पे हमला करने से डर जाए, ठीक है। तो अब हमारे सामने एक और बहुत बड़ा इशू था क्या, कि हमें अपनी मिलिट्री पावर को बहुत स्ट्रॉन्ग करना है, हमें किसी सुपर पावर पर डिपेंडेंट नहीं रहना है, ठीक है।
पूरे इंडिया में और
लोग जो है क्वेश्चन करने लग गए कि क्यों जो है सब पता नहीं चला, चाइना ने रोड भी बना ली, चाइना ने इन्वेजन कर दिया, तो बहुत क्वेश्चन उठने लग गए। वी के मेनन जो थे, जो समय पे आप कह सकते हो डिफेंस मिनिस्टर थे हमारी कंट्री के, उन्होंने कैबिनेट लीव कर दी, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। वो बहुत क्लोज एसोसिएट थे नेहरू जी के। नेहरू जी का खुद का भी जो इमेज था वो सीवियरली बहुत सफ़र हुआ, क्योंकि लोगों को भी नेहरू जी पर से भरोसा उठ गया। वाई? Because लोग जो है उनको बहुत भरोसा था नेहरू जी पे, और नेहरू जी चाइना को नहीं पहचान पाए, तो वो बहुत हमारे को एक दुख भरी बात थी हमारे लिए कि हमारे इतने जवान शहीद हुए उस वॉर में, और जो है हमें समझ जानी चाहिए थी पहले ही चाइना की इंटेंशन। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ लोकसभा में कि जो है नेहरू जी के लिए और पूरी कांग्रेस के लिए जो है आप कह सकते हो नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है लॉन्च हुआ हमारी लोकसभा में। उसके बाद जो इलेक्शंस हुए उसमें की हार भी देखी गई काफ़ी सारे एरियाज में, ठीक है।
तो कांग्रेस
इस ये समय था, ये चाइना का इन्वेजन हुआ 1962 का, इसके बाद ना हमारी कंट्री का पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर चेंज होने लगता। उससे पहले पहले पता है क्या हो रहा था, पूरी ही पूरी डोमिनेंस चल रही थी कांग्रेस की। इसके बाद चेंज होती है, अपोजिशन पार्टीज इमर्ज होती है and they started emerging as new parties, और उनको भी जो है वोट मिलना, मेजोरिटी मिलना स्टार्ट होता है, ठीक है। अब ये जो साइनो इंडियन कॉन्फ्लिक्ट था, ठीक है, साइनो इंडियन, साइनो चाइना को बोल रहे हैं, इंडियन हमारा इंडिया, ये जो साइनो इंडियन कॉन्फ्लिक्ट था, इससे ये नहीं है कि सिर्फ पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर में खाली ये चेंज आया कि और और पार्टीज़, इवन कुछ कुछ पार्टीज़ में ही भी स्प्लिट देखा गया। जैसे कि हमारी कंट्री की एक फेमस पार्टी है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, ठीक है, ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, हम इस जो कम्युनिस्ट पार्टी थी इसमें दो फैक्शंस थे। अब फैक्शन क्या होता है आप ये समझ लो। अगर आपने era of one party dominant chapter पढ़ा है, वैसे तो अब वो डिलीटेड है तो पता होता, नहीं पता तो मैं आपको बताती हूँ what is faction. अगर आप Political Science के स्टूडेंट हो तो आपका ये हेल्प करेगा। फैक्शन मतलब मैं तुम्हें सिंपल अपनी लैंग्वेज में समझाती हूँ, जैसे मैंने समझा था कि देखो हम सब कौन हैं, मैं Simran Sahni, आप सब मेरे स्टूडेंट्स, मेरे सारे भाई बहन, हम सब कौन हैं, हम एक ह्यूमैनिटीज़ फैमिली है, ठीक है। हम सभी स्टूडेंट्स के पास ह्यूमैनिटीज़ है, हम साथ में पढ़ते हैं, ठीक है। हम सब एक ह्यूमैनिटीज़ फैमिली है। बट हम में से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्हें हिस्ट्री बहुत ज़्यादा पसंद होगी एंड वो हिस्ट्री को ही पसंद करते हैं, हिस्ट्री में ही पढ़ना चाहते हैं एंड ऑल that, ठीक है। और कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो पॉलिटिकल को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो है तो हम सब गाइज आर्ट स्टूडेंट्स, है तो हम सब ह्यूमैनिटीज़ फैमिली, बट उसमें भी हम सबके अपने अपने इंटरेस्ट है ना, हमारे अपने अपने आप कह सकते हो पर्सनल जो चॉइसेस होती हैं उस हिसाब से हमारा इंटरेस्ट होता है। हम में से कुछ पॉलिटिकल फैक्शंस वाले हो जाएंगे, हम में से कुछ हिस्टोरिकल फैक्शन वाले हो जाएंगे। ये होता है फैक्शन कि एक ग्रुप के अंदर ही है तो सब एक ही ग्रुप, बट उसमें जब लोगों के विचारों में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है तो उसको हम कह देते हैं फैक्शन। अब ऐसे ही क्या था, ये सीपीआई थी, यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। ऐसे कांग्रेस के भी बहुत सारे फैक्शन थे। ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया थी। अब इसका एक फैक्शन था जो प्रो यूएसएसआर था, यानी कि जो यूएसएसआर वाले कम्युनिज्म को ज़्यादा सपोर्ट करता था, और एक हिस्सा था जो प्रो चाइना था, जो चाइना वाले कम्युनिज्म को सपोर्ट करता था। तो जब ये चाइना ने हमारे साथ धोखेबाजी करी, चाइना ने हमारे पे इन्वेजन कर दिया, तो उसके बाद जो है जो प्रो यूएसएसआर वाला फैक्शन था वो और चाइना वाला अलग हो जाता है। ये चाइना वाले अपनी अलग पार्टी बना लेते हैं, C P I am, M मतलब मार्क्सिस्ट, और फिर इनको क्रिटिसाइज़ करा जाता है, तुम चाइना का साथ दे रहे हो, चाइना ने देखो हमारे साथ क्या करा। और इस सी पी I am के काफ़ी सारे लीडर्स को भी अरेस्ट कर लिया जाता है जब चाइना हमारे पे अटैक करता है, ठीक है। तो स्प्लिट भी हो जाता है सीपीआई का इन 1964। ये सब कॉन्सिक्वेंस है किसके, चाइनीज़ इन्वेजन के, या फिर आपको इंडो चाइना वॉर के, या साइनो इंडियन वॉर के, ये सब कॉन्सिक्वेंस है। भाई हमें तो लग रहा था हमारा दोस्त है, हमें कुछ नहीं कहेगा, ठीक है, हम बड़ा लाइटली ले रहे थे चाइना को, हमें विश्वास कर रहे थे, और वहीं चाइना ने विश्वासघात हमारे साथ कर दिया। अब सबसे मेजर डेवलपमेंट जो ये, अ, चाइना के बाद हुआ, ये जो चाइना ने वॉर करा हमारे साथ, उसके बाद में क्या हुआ, ये जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है हमारी कंट्री का, यहाँ पहले अगर हम बात करिए जितने भी हमारे नॉर्थ ईस्टर्न, इनको स्टेटहुड ग्रांट नहीं हुई थी। आपने चैलेंजेस वाले चैप्टर में पढ़ा, विशाल आंध्रा मूवमेंट हुआ, आंध्र प्रदेश बन गया, बट लीडर्स अभी भी धीरे धीरे कर रहे थे कि हम धीरे धीरे सब स्टेट्स को ऑटोनॉमी देंगे। अब यहाँ पे पता चल गया था, जब ये वाला एरिया था इसका दिखाई दिया कि ये एरिया एक्सट्रीमली आइसोलेटेड है इंडिया से, रेस्ट ऑफ द इंडिया से एरिया आइसोलेटेड है, और साथ ही के साथ डेवलपमेंट भी यहाँ नहीं पहुँच रही है। तो ये इस वॉर के बाद जो है इंडिया के सामने एक पूरा चैलेंज था इस पूरे एरिया का अच्छा से नेशनल इंटीग्रेशन करने का। तो उसके बाद इस वॉर के बाद नागालैंड को स्टेटहुड जो है ग्रांट होती है, मणिपुर और त्रिपुरा को यूनियन टेरिटरीज बना दिया जाता है, और वहाँ पे भी जो है उनको अपना राइट मिल जाता है अपनी लेजिस्लेटिव असेंबलीज इलेक्ट करने का, ठीक है। तो जो चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग का फास्ट फॉरवर्ड वाला टेबल याद है आपको, उसमें हमने पढ़ा था नागालैंड कब बना, ठीक है, मणिपुर कब बना, त्रिपुरा कब बना, और उसमें मैंने आपको बताया भी था कि ये चाइनीज़ इन्वेजन के बाद ये सब जो है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज बनी थी, ठीक है। तो ये इतना आप समझ गए, ये सब कॉन्सिक्वेंस थे हमारे चाइनीज़ वॉर के। तो भैया ऐसा रिलेशन था हमारा चाइना के साथ में, ठीक है। अब देखो आपको इसमें एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि आपका जो बुक वन का चैप्टर है कंटेम्प्रेरी साउथ एशिया वाला, उसमें हमने चाइना के साथ अपने इकोनॉमिक रिलेशन पढ़े थे। तो अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन है चाइना और इंडिया का इकोनॉमिक रिलेशन, तो वो आप बुक वन में पढ़ चुके हो, आप वही आंसर मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ हमारा चाइना का ये कंप्लीट हो गया। अब अगर देखो कि कब हमारे चाइना से रिलेशनशिप ठीक हुआ, यानी कि बातचीत शुरू हुई, वरना तो हमने कहा था हिंदी चीनी बाय बाय कोई हमारा रिलेशंस नहीं थे चाइना के साथ में।
ठीक है दफाओ भैया।
हमारी foreign policy में से चाइना को हमने जो है बिल्कुल हम देखते ही नहीं थे चाइना को, ठीक है, हिंदी चीनी बाय बाय। बट फिर भी गाइस धीरे धीरे आगे चल के जो है इंडिया और चाइना के रिलेशन जो है, साइनो इंडियन रिलेशंस जो हैं, फिर से जो है आप कहो कि डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट होने स्टार्ट होते हैं। कब से होते हैं ये? 1976 से होते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है चाइना भी rising economy, India is rising economy, most populous countries, तो जो है हमें अपने रिलेशंस जो है वो फिर डिप्लोमेटिक रिलेशंस तो शुरू करने पड़े कि हमारे नेशन के लीडर्स वहाँ जाएंगे, उनके लीडर्स यहाँ आएंगे, है भी तो हमारा पड़ोसी, ठीक है। तो हमारा ये शुरू होता है 1976 से डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट होते हैं और 1979 में फुल डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट हो जाते हैं जब ऑनरेबल अटल बिहारी वाजपेयी जी चाइना जाते हैं। कब जाते हैं? 1979 में वो चाइना जाते हैं। ये फर्स्ट विजिट थी साइनो इंडियन वॉर के बाद किसी भी लीडर की इंडिया से कहाँ पे, चाइना में। उसके बाद जो है, जो Rajiv Gandhi ji first prime minister जाते हैं after the Chinese war to आप कह सकते हो चाइना। अब फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर मैंने क्यों बोला, आप ये ध्यान रखो कि आफ्टर the war, war होने के बाद ये जो चाइनीज़ इन्वेजन था उन्नीस सौ बासठ के बाद पहले प्राइम मिनिस्टर कौन गए थे चाइना? राजीव गांधी जी। और कौन से सबसे पहले लीडर गए थे वॉर के बाद? वो अटल बिहारी वाजपेयी जी है, ये बात ध्यान में रखना, ठीक है। तो उसके बाद से अगर हम बोलो फिर हमने कैसा रिलेशन रखा चाइना के साथ, हमारे लीडर्स तो गए चाइना बट रिलेशनशिप कैसा था, तो हमने कभी चाइना पे दोबारा ट्रस्ट नहीं करा, ठीक है। हमने चाइना से बस ना ट्रेड वाले रिलेशन लगे, जो आप ये देखो यहाँ कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स बुक में चैप्टर में पढ़ चुके हैं। हमने कहा ठीक है भैया अब हम करेंगे बस ट्रेड रिलेशंस की बात, बाकी हम चाइना से अच्छे रिलेशंस हमने नहीं रखे, ठीक है, बस काम की बात करेंगे। ऐसा हमारा चाइना का रिलेशन स्टार्ट हो गया। तो विद this हमने चाइनीज़, अ, जो है इन्वेजन पढ़ लिया, चाइना और इंडिया का फुल रिलेशन हम कवर कर चुके हैं। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, अपने दूसरे नेबर के बारे में पढ़ लेते हैं, दूसरे नेबर ने क्या क्या करा और हमारी foreign policy में हम उनके साथ कैसे डील करते हैं, ठीक है। तो दूसरा नेबर कौन सा हुआ हमारा? पाकिस्तान, ठीक है। तो भाई पाकिस्तान से जैसे ही हमारा पार्टीशन होता है ना, पाकिस्तान से एक प्रॉक्सी वॉर हो जाता है ना। What is a proxy war? छोटा वॉर, ठीक है, जो फुल स्केल वॉर में तब्दील नहीं हुआ, जो पूरा बड़ी वाला वॉर नहीं हुआ, वो हो गया प्रॉक्सी वॉर। क्यों होता है? देखो कश्मीर, ठीक है, अब ये वाला जो केस है इसके बारे में, इस वॉर के बारे में आप चैप्टर एट में ना पूरा पढ़ने वाले हो रीजनल एस्पिरेशन में, बट अभी भी थोड़ा सा बता देती हूँ क्योंकि फिर क्लियर नहीं होता है हमारे को। यहाँ लिखा है एनसीईआरटी में चैप्टर एट में पढ़ना पूरा, बट अभी भी थोड़ा सा पढ़ना तो पड़ेगा ही ना हमें। तो क्या होता है, जैसे ही हमें आज़ादी मिलती है 1947-48 की बात है, ये ब्रिटिशर जाते जाते एक प्रॉब्लम और खड़ी कर गए थे। वो क्या थी कि सारे प्रिंसली स्टेट्स को बोल गए थे कि या तो इंडिया के साथ रहो या पाकिस्तान के साथ रहो या अपना इंडिपेंडेंट कंट्री बना लो, ऐसे ऐसे ऑप्शन दे गए थे। तो कश्मीर जो कि एक प्रिंसली स्टेट था, जैसे हैदराबाद प्रिंसली स्टेट था तो निज़ाम ने कहा मुझे अपनी कंट्री बनानी है, वैसे ही कश्मीर भी प्रिंसली स्टेट था। तो कश्मीर के राजा कौन थे? राजा हरि सिंह। अब राजा हरि सिंह भी कहते थे मैं कश्मीर को क्या बनाऊंगा, एक इंडिपेंडेंट कंट्री बनाऊंगा। वो ये बात डिक्लेयर कर देते हैं, ठीक है, उन्होंने ये बात डिक्लेयर कर दी। अब यहाँ पे आप ये फोटो देखो, अब जब वो कश्मीर को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर देते हैं उसके बाद जो पाकिस्तान था, पाकिस्तान की क्या सोचती कि भैया कश्मीर में बहुत सारे मुस्लिम डोमिनेटेड एरियाज़ हैं तो कश्मीर पाकिस्तान के साथ मर्ज हो जाए, पाकिस्तान का ये चाहती, ठीक है। तो पाकिस्तान की आर्मी ने क्या करा, जो कश्मीर के ट्राइबल ग्रुप्स थे उनको जो है उसने भड़काया और उनको कहा कि आप जो है पाकिस्तान के साथ मर्ज हो जाओ, और उन्होंने अटैक करने शुरू कर दिया, ठीक है। अब वो जो ट्राइबल ग्रुप्स थे उनको आर्मी बड़े बड़े वेपन्स देती थी जिससे कि वो अटैक कर पाए और कश्मीर को जो है पाकिस्तान के साथ ऐड करा पाए, ठीक है। अब जो राजा की आर्मी है वो लड़ती है किससे? ट्राइबल पीपल से। ट्राइबल पीपल की मदद कौन कर रहा है वेपन के साथ? पाकिस्तान की आर्मी, ठीक है। तो जब वो लड़ाई हो रही होती है तो राजा को समझ में आ जाता है कि हम हार जाएंगे इस लड़ाई में, हम नहीं जीत पाएंगे क्योंकि उन्हें आर्मी से सपोर्ट मिल रहा है। तो राजा आते हैं इंडियन यूनियन के पास, हमारी कंट्री के पास, हमारी गवर्नमेंट के पास, और कहते हैं हमारी मदद करो। और राजा जी क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन कर देते हैं। अब इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन करने का मतलब समझ जाओ, अगर इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन में राजा ने साइन कर दिया तो मतलब कश्मीर अब किसका है? कश्मीर अब हिंदुस्तान का हिस्सा बन गया, कश्मीर अब इंडिया का हिस्सा बन गया। यही तो था इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन। जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने ये जो है कि पावर किसको दी थी कि कंट्री का जो है वो जितने भी स्टेट्स हैं उनका डीलिंग कौन करेगा, राजा लोग करेंगे। जैसे निज़ाम ने क्या कहा, अपना हैदराबाद बना रहे हैं, मणिपुर के राजा ने भी पहले ऐसे ही कुछ कहा था, ऐसे ही हरि सिंह ने भी कहा। बट जब हरि सिंह को सिचुएशन ऐसी देखी कि जो है पाकिस्तान की आर्मी और साथ में ट्राइबल ग्रुप जो है अटैक कर रहे हैं, तो उन्होंने इंडियन यूनियन से मदद मांगी और इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन कर दिया। कुछ जो आप कहो कि एक्सटर्नल रिलेशन, डिफेंस, ये सब की ऑटोनॉमी इंडियन गवर्नमेंट को दे दी, डिफेंस की भी, और कहा कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन करके कि कश्मीर किसका हिस्सा बन गया, कश्मीर बन गया अब इंडियन यूनियन का हिस्सा। अब ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन में क्या क्या लिखे गए थी बातें, कैसे जो है मर्जर हुआ था, वो आप चैप्टर एट में डिटेल में पढ़ोगे कि कैसे कश्मीर मर्ज हुआ था। बट कश्मीर अब मर्ज हो गया था इंडिया के साथ, राजा जी ने जो है इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन कर दिया, इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन कर दिया, मतलब कश्मीर अब इंडिया में मर्ज हो गया, ठीक है, कश्मीर अब इंडिया का हिस्सा है। अब जब वहाँ पे जो है अटैक्स हो रहे थे तो ये कश्मीर के जो ट्राइबल ग्रुप्स थे इन्होंने काफ़ी सारा हिस्सा आप बुक में से देख सकते हो, सॉरी इस फोटो में देख सकते हो, काफ़ी सारा हिस्सा इन्होंने कैप्चर कर लिया इंडिया का, ठीक है, यानी कि कश्मीर का कर लिया, क्योंकि अब तो इंडियन हो गया था कश्मीर, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन पे साइन हो गया था। अब हरि सिंह ने साइन कर दिया, कश्मीर अब इंडिया का था, ठीक है। तो उन्होंने जब बहुत सारे एरियाज पे कैप्चर करा, अब जो है हमने इंस्ट्रूमेंट ऑफ अकेशन साइन हो गया, फिर हमारी इंडियन आर्मी गई और उन्होंने जो है वो लड़ाई हुई, प्रॉक्सी वॉर तभी लिखा गया है, ये लड़ाई हुई और जो है काफ़ी सारे एरियाज़ को हमने रिकैप्चर भी कर लिया जो ट्राइबल्स ने जो है ऑक्यूपाई कर लिए थे। बट हम पूरी तरीके से अपने सारे के सारे एरियाज़ को रिकैप्चर नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि इस जब ये प्रॉक्सी वॉर चल रहा था, इस इशू को जो है जवाहरलाल नेहरू जी यूएन में ले जाते हैं। यूएन यूनाइटेड नेशन जो है बॉडी बन चुकी थी, तभी मैंने आपको कहा था हमारे एक्सटर्नल रिलेशन में यूएन का बड़ा ज़्यादा रोल रहने वाला है। तो यूएन तक हम ये बात ले जाते हैं। तो यूएन ने क्या कहा कि इस वॉर को रोक दो, जितना एरिया पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है ठीक है, अब हम इस बात को वॉर के थ्रू नहीं, अब हम जो है बाद में ऊपर वहाँ बैठ के बात करेंगे यूएन में। तो उससे क्या हुआ, जितना एरिया जो पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर लिया था कश्मीर का वो उसी के पास रह गया, बिल्कुल सब स्टॉप हो गए और जो है हमारा हम इधर थे, ठीक है। तो काफ़ी सारा एरिया अब जो था वो पाकिस्तान के कंट्रोल में आ गया था और उसको क्या बोला गया, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। और पाकिस्तान तो क्या हो गया गाइज, इसके बाद से जो पाकिस्तान है हमारी foreign policy का एक बहुत क्रिटिकल हिस्सा बन गया और पाकिस्तान ही नहीं यूएसए और चाइना भी बन गया। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान बाद में यूएसए का लाइन ज्वाइन कर लेता है, तो अगर पाकिस्तान और हमारे बीच में कोई इशू हो रहा है तो मतलब यूएसए पाकिस्तान का ही साइड देखो, क्योंकि ये तो इसके गैंग का मेंबर बन गया है और चाइना तो था ही हमारा दुश्मन, दुश्मन का दुश्मन दोस्त। तो ये एक ट्रायो टाइप बन गया था, ये एक ट्रायंगल बन गए थे ये तीनों फोर्सेस हमारे खिलाफ, पाकिस्तान, यूएसए एंड चाइना, ठीक है। तो आगे पढ़ते हैं हमने इनसे कैसे डील करा था। तो अब ये आपने प्रॉक्सी वॉर समझ लिया जो 47-48 में हो गया। अब ये तो बात हुई वॉर की, बट ऐसा नहीं है, आफ्टर द पार्टीशन कुछ पीसफुल एग्रीमेंट्स भी हुए थे इंडिया पाकिस्तान के बीच में। उनमें से पहला एग्रीमेंट है इंडस वाटर को लेकर। जो इंडस रिवर का पानी है उस पर भी हमारा जो है डिस्प्यूट अराइज हुआ था कि कौन कितना पानी लेगा, क्योंकि दोनों ही कंट्रीज़ में से ये रिवर जो है बहती हुई आ रही है। तो इसको मीडिएटरी रोल किसने परफॉर्म करा था, वर्ल्ड बैंक ने। वर्ल्ड बैंक बहुत पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन है, सबको लोन देती है। तो वर्ल्ड बैंक ने ये डिस्प्यूट हमारा सेटल कर दिया था और ये ट्रीटी साइन हो गई थी जनरल अयूब खान और नेहरू जी के बीच में। चाहे हमारे कितने भी आगे चल के कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, बट इस ट्रीटी को हमने रिस्पेक्ट करा है। 1960 में ट्रीटी साइन हुई थी, वन मार्कर क्वेश्चन है, याद रखना, एग्जाम्स में पूछी जा सकता है, ठीक है, कि कब साइन हुई थी Indo Pakistan Indus water treaty, ठीक है। ट्रीटी का नाम भी कब साइन हुई, कौन से लीडर्स के साइन में साइन हुई थी, ठीक है। किसने सुपरवाइज करा था, वर्ल्ड बैंक ने करा था, ठीक है। और साथ ही के साथ में हमने एक और चीज़ में एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करा, वो क्या थी कि देखो आपको याद होगा हमने कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ पार्टीशन में पढ़ा था कि काफ़ी सारी जो लेडीज़ थी, वुमेन थी, उनको अबडक्ट कर लिया गया था, यानी कि उनको किडनैप कर लिया गया था at the time of partition, और उनको किडनैप करके धर्म परिवर्तन कराया जा रहा था। तो जब पार्टीशन हो गया, जब सब सिचुएशन सेटल होनी शुरू हुई, तो कंट्रीज़ की गवर्नमेंट ने क्या करा, जो आ, निकाला कि भाई कौन कौन सी वुमेन ऐसी हैं जो अबडक्टेड है, किडनैप्ड है, और उन्हें फिर उन्हें अपनी अपनी ओरिजिनल फैमिलीज़ के पास वापस भेजना स्टार्ट करा। डन।
तो ये दो कुछ एग्रीमेंट्स वाली बात थी, पीसफुल रिलेशन वाली बात थी, और ये पहला एक वॉर तो हम देख चुके हैं, ठीक है। अब ये वॉर हमने देख लिया 47 48 का, ये यूएन के इंटरवेंशन से ये वॉर हमें स्टॉप करा और पीओके जो है ऑक्यूपाई कर लिया पाकिस्तान ने, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट पे, एक और सीरियस आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट हमारे यहाँ अराइज हो जाता है, ये पाकिस्तान हमारे पे हमला करता है।
अब मोर
कैसे करता है? 1965 की बात है, 1965 की अप्रैल के महीने की, पाकिस्तान अटैक करना शुरू कर देता है हमारे रन ऑफ कच्छ वाले एरिया से, गुजरात के, ठीक है। रन ऑफ कच्छ एरिया गुजरात का, इस एरिया से हमारे, आप मैप में देख लो, पाकिस्तान हम पे हमला कर देता है, ठीक है। और फिर उसके कुछ महीने बाद ही अगस्त सितंबर में जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया से भी, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाले एरिया से भी हमारे पे हमला करना शुरू कर देता है। दोनों तरफ से हमारे पे हमले कर रहा था जो है आप कहो पाकिस्तान। तो इसमें जो है हमारे शास्त्री जी ने, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे उस समय पे लाल बहादुर शास्त्री जी, उन्होंने इतनी जो आप कह सकते हो इतने अच्छे तरीके से इस सिचुएशन को डील करा, उन्होंने काउंटर ऑफेंसिव अटैक कर दिया इन पंजाब ऑफ पाकिस्तान। तो देखो ये क्या कर रहा था, ये हमारे पे यहाँ से हमला कर रहा था गुजरात से पाकिस्तान, और यहाँ से हमला करा कश्मीर से। तो हमारी आर्मी यहाँ तो लड़ ही रही थी, और साथ ही के साथ जो है शास्त्री जी ने क्या कहा, काउंटर अटैक हमें करना है। हमने अपनी आर्मी को जो है कहाँ भेज दिया, पाकिस्तान में भेज दिया, पंजाब वाली तरफ से। और यहाँ पे हमारी आर्मी जो है पता है कहाँ तक पहुँच गई थी, लाहौर के क्लॉज तक, बिल्कुल लाहौर तक हमारी आर्मी पहुँच गई थी। अब जैसे ही हमारी आर्मी लाहौर में जाती है तो जो है पता चल जाता है कि फियर्स बैटल होती है एकदम, और जो है फिर लाहौर तक जैसे हमारी आर्मी पहुंचती है तो पाकिस्तान जो है अपनी आर्मी को रिट्रीट यहाँ से वापस बुला लेती है, और जो है इस वॉर में हमारी फिरोशियस विक्ट्री होती है, हम जीत जाते हैं भाई।
पहुँच पहुँची लाहौर।
ये वॉर ऐसे नहीं ख़त्म हो जाते हैं, वॉर जब एंड होते हैं तो एक एग्रीमेंट साइन करा जाता है कि फाइनली वॉर is ended.
अब हम तो
तो अब एग्रीमेंट साइन होता है यूएन के फिर से इंटरवेंशन के साथ। ये यूएन का रोल आप पढ़ते रहो, अभी भी आप जब न्यूज़ देखते हो तो आपने देखा होगा कई बार यूएन का नाम, ठीक है, बड़े सारी कंट्रीज़ के बीच में मेडिएटरी रोल परफॉर्म करने के लिए, सो मैनी अदर रोल्स के लिए यूएन का नाम आप सुनते रहते होंगे। तो यूएन जो है इस वॉर को एंड कराने के लिए एक एग्रीमेंट साइन कराता है 1966 में, ठीक है। ये एग्रीमेंट कौन-कौन साइन करता है, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री जी और पाकिस्तान के जनरल अयूब खान, ठीक है। जनरल आ गए, जनरल समझ रहे हो, इनके यहाँ बार बार वो होता रहता था, तख्ता पलट, मिलिट्री को, ठीक है। तो जनरल अयूब खान और शास्त्री जी के बीच में एग्रीमेंट साइन होता है। इस एग्रीमेंट का नाम है ताशकेंट एग्रीमेंट। ताशकेंट एग्रीमेंट क्यों है? ताशकेंट एक जगह है, एक सिटी है यूएसएसआर की, ठीक है। बट ये कब थी? जब यूएसएसआर था। अब कौन से देश में आता है ताशकेंट, मुझे जरा कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। तो ताशकेंट एग्रीमेंट साइन होता है जनवरी में 1966 में। 65 में इन्होंने हमला करा था और हमने इनको हरा दिया। 66 में ये एग्रीमेंट साइन होता है। अब इस एग्रीमेंट में अगर आपको पता हो तो लाल बहादुर शास्त्री जी जब ताशकंद गए होते हैं तो उनकी डेथ हो जाती है and we lost our honourable prime minister.
है ठीक है।
ऑन this Tashkent agreement में जब वो गए होते, ठीक है। तो चलो भाई यहाँ हमने देख लिया ये वाला टॉपिक अपना कि किस तरीके से जो है पाकिस्तान ने अटैक करा हमारे पे और हम जीत गए। अब ये जो हम विनर तो आ गए थे, we were winners, ठीक है, हम विनर हो गए थे, बट ये जो अटैक हुआ इससे हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन पे बहुत इफेक्ट पड़ा। ये आप आगे देखोगे हमें अपना जो फाइव ईयर प्लानिंग थी उनको भी हॉल्ट पे डालना पड़ा क्योंकि हमें इकोनॉमिक क्राइसिस होने लग गए थे, क्योंकि अभी अभी तो चाइना ने अटैक करा 62 में, इन्हें लगा ये भी अटैक कर देते, पाकिस्तान आर्मी ने भी अटैक कर दिया, बट हम तब तक प्रिपेयर्ड हो चुके थे। जब 1965 में इन्होंने अटैक करा तब तक हमारी मिलिट्री बहुत मजबूत हो चुकी थी। हमने जो है समझ लिया था चाइनीज़ इन्वेजन से कि अब हमें जो है आत्मनिर्भर होना है, हमें अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करना है, तभी जो है हम जो है वर्ल्ड स्टेज पे एक पावरफुल कंट्री की तरह इमर्ज हो सकते हैं। तो चलो भैया अब इतना पढ़ लिया, अब एक और चीज़ है जो हमें पढ़नी है, that is Bangladesh war. अब इस वाले टॉपिक से आप समझोगे कैसे बांग्लादेश क्रिएट होता है, बांग्लादेश कंट्री जो है आज के समय पे वो कैसे क्रिएट होती है, क्योंकि पहले अभी पार्टीशन में पढ़ के आए हो आप, चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग में ब्रिटिशर्स ने कैसा पार्टीशन कराया था। ब्रिटिशर्स ने एक वेस्ट पाकिस्तान बनाया जो आज के समय का पाकिस्तान है, फिर पूरा इंडिया था, और फिर क्या है कि एक ईस्ट पाकिस्तान बनाया जो आज के समय का बांग्लादेश है। तो वो ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश कैसे बना वो इस टॉपिक से समझ लो, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो 1970s में जो है पाकिस्तान ने बहुत सीवियर इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स सफ़र करना शुरू कर दिया। इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स मतलब जो एक कंट्री के अंदर जो कुछ भी चल रहा होता है, जो प्रॉब्लम्स, जो सिचुएशन कंट्री के अंदर होती है, वो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट में आती है। तो क्या होता है, 1970s के दौरान की बात है। अब पाकिस्तान में फर्स्ट जनरल इलेक्शन होते हैं। पाकिस्तान मतलब वेस्ट और ईस्ट दोनों मानना, सिर्फ अभी वाला नहीं, वेस्ट और ईस्ट दोनों में जनरल इलेक्शंस होते हैं। अब इस इलेक्शन का जो वर्डिक्ट आता है वो सबको जो है आ, सुनो आप क्या आता है वर्डिक्ट, ठीक है। अब जो वेस्ट पाकिस्तान है वहाँ पे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी जीत जाती है, विनर बन जाती है। और ईस्ट पाकिस्तान में क्या हो जाता है, अवामी लीग जिसको शेख मुजीब उर रहमान चला रहे थे वो जीत जाती है। तो वेस्ट पाकिस्तान में कौन जीता? जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पार्टी। और ईस्ट पाकिस्तान में कौन जीता? अवामी लीग जीती। और किसकी पार्टी बन गई थी? आ, शेख मुजीब उर रहमान की, ठीक है। और आपको ये बताती हूँ मैं कि देखो ये जो अवामी लीग थी, ये जो ईस्ट पाकिस्तान था, इसकी पॉपुलेशन ज़्यादा थी, ठीक है। तो अवामी लीग जो है ज़्यादा सीट्स जीत जाती है, तो that means कि अब सरकार किसकी बननी थी? अवामी लीग की सरकार बननी थी। तो ये वेस्ट पाकिस्तान वैसे भी इस ईस्ट पाकिस्तान को बहुत डोमिनेट करता था। वेस्ट पाकिस्तान अपना कल्चर, जैसे कि यहाँ उर्दू बोलते थे, ईस्ट पाकिस्तान में तो बंगाली पीपल रहते थे। तो वेस्ट पाकिस्तान हमेशा जब से इनको इंडिपेंडेंस मिली, 1947 में इंडिपेंडेंस मिली, 1970 तक जो है ना वेस्ट पाकिस्तान ईस्ट पाकिस्तान को सेकेंड क्लास सिटीजन्स की तरह ट्रीट करता था कि तुम ईस्ट पाकिस्तान में अपना कल्चर इम्पोज करता था, उर्दू इम्पोज करता था, बट वहाँ पे तो उनका अपना कल्चर था। बांग्लादेशी, आप कहो आज के समय में बांग्लादेशी है, बट उस समय वो लोग बंगाली बोलते थे, they were Muslims and they were speaking Bengali, और उनके ऊपर जो है वेस्ट पाकिस्तान अपना कल्चर इम्पोज करता था। तो they were not very happy, but फिर भी चलो इलेक्शंस होते हैं, पूरा एक वेलफेयर, पूरा डेमोक्रेटिक इलेक्शन होते हैं और वर्डिक्ट आता है कि वो अपना एक लीडर चूज़ कर लेते हैं जो उनके लिए लॉज बनाएंगे। कौन? शेख मुजीब उर रहमान, ठीक है। और वो तो मेजोरिटी के साथ जीत जाते हैं, अवामी लीग की सरकार बननी थी अब, बट ये वेस्ट पाकिस्तान वाले क्या करते हैं, ये अब इस चीज़ को थोड़ी मानते, क्योंकि जो है अब तो जब सरकार बनेगी तो दोनों की बनेगी ना, वेस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान दोनों की, तो ये नहीं मांगते हैं। ये जो पॉपुलरली इलेक्टेड असेंबली होती है, जो अवामी लीग की जीत होती है, उसको जो है इलेक्टोरल वर्डिक्ट को पहचान ही नहीं देते।
बट ये
अवामी लीग की जीत को रिकॉग्नाइज नहीं करता है कौन? वेस्ट पाकिस्तान। और पाकिस्तानी आर्मी 1971 में, पाकिस्तानी आर्मी मतलब वेस्ट पाकिस्तान की आर्मी, ये ईस्ट पाकिस्तान में एंटर कर जाती है। जो शेख मुजीब उर रहमान है उन्हें तो अरेस्ट कर लिया जाता है, एंड साथ ही के साथ जो वेस्ट पाकिस्तान की आर्मी ईस्ट पाकिस्तान जाके, यानी कि आज के समय की बांग्लादेश में जाके रेन ऑफ टेरर लॉन्च कर देते हैं। रेन ऑफ टेरर मतलब बहुत ज़्यादा अत्याचार लॉन्च कर देते हैं ईस्ट पाकिस्तान जनता पे, ठीक है। अब जनता बहुत परेशान हो जाती है, एंड जब वो जनता बहुत परेशान होती है तो अब जनता क्या डिमांड करती है कि उन्हें क्या चाहिए, उन्हें अब ईस्ट पाकिस्तान रहना ही नहीं है, उन्हें चाहिए अपनी अलग country. They demanded for independence that they want to create Bangladesh, ठीक है। तब जो है जब रेन ऑफ टेरर लॉन्च हुआ ईस्ट पाकिस्तानीज के ऊपर, जो बांग्ला भाषा बोलते थे, यानी कि जो बंगाली भाषा बोलते थे, तब उन्होंने जब उन पे इतना टॉर्चर हुआ, at that time they demanded independence कि उन्हें अब ईस्ट पाकिस्तान नहीं रहना, उन्हें बांग्लादेश बनना है। अब बांग्लादेश बनने के प्रोसेस में इंडिया ने हेल्प करी बांग्लादेश की, यानी कि ईस्ट पाकिस्तान की क्यों करी थी, अब आप ये समझो, क्योंकि guys there are many strategic reasons also, और जो मेन रीज़न है जो हमारी बुक में बता रखा है, अब 1971 में वेस्ट पाकिस्तान की आर्मी ईस्ट पाकिस्तान आई और ईस्ट पाकिस्तान की जनता के ऊपर अत्याचार कर रही थी। तो बहुत सारे ईस्ट पाकिस्तान की जनता जो है ऑलमोस्ट 80 लाख रिफ्यूजीज ईस्ट पाकिस्तान से जो है आ गए इंडिया, ठीक है। तो हमारे यहाँ रिफ्यूजी प्रॉब्लम हो गई, हमारी अपने रिसोर्सेज थी, हमारे अपने से, हम भी डेमोक्रेसी, हम भी वेलफेयर के गोल में जो है स्टार्ट कर रहे थे उस समय पे, हम अपनी प्लानिंग कर रहे थे, और हमारे यहाँ जो है 80 लाख रिफ्यूजीज आ गए, ठीक है। तो इस समय में हमें इंटरवेन करना पड़ा इस वॉर में, एंड हमने कहा ईस्ट पाकिस्तान को, हमने इनकी हेल्प करी ईस्ट पाकिस्तान की। जब हमारी इंडियन आर्मी ईस्ट पाकिस्तान जाती है तो ईस्ट पाकिस्तान की जनता हमारी आर्मी को सपोर्ट करती है, क्योंकि वो चाहते थे कि हमारी आर्मी हेल्प करे और उनको जो है इंडिपेंडेंस दिलाए, ठीक है। तो जनता के सपोर्ट बहुत मैटर करता है। जैसे कि आपको याद होगा जब हैदराबाद इंटीग्रेशन के टाइम पे जब रज़ाकर्स थे तो वहाँ पे भी जनता चाहती थी कि इंडियन आर्मी आके हेल्प करे, वो इंडियन यूनियन का हिस्सा बनना चाहते थे। यहाँ बांग्लादेश की जनता क्या चाहती थी कि इंडियन यूनियन हेल्प करे सो that वो अपना इंडिपेंडेंट नेशन बना पाए, और ह्यूमैनिटेरियन कॉज के लिए भी हमने उनकी हेल्प करी, क्योंकि रेन ऑफ टेरर बहुत अत्याचार करी थी वेस्ट पाकिस्तान की आर्मी ईस्ट पाकिस्तान के जो जनता थी उन पे, तो for humanitarian cause also we help Bangladesh, ठीक है। तो हम जो है बांग्लादेश की हेल्प करने का बिल्कुल सोच लेते हैं एंड we started. अब इस समय पे देखो क्या हुआ, हम तो हेल्प कर रहे थे और वहाँ पे हमें खुद को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी। पाकिस्तान ने जो आपको याद होगा यूएस का ज्वाइन कर लिया था अलायंस, और चाइना जो है वैसे ही हमारा दुश्मन था। तो ये हमारे सामने तीन जो है आप कह सको कि यूएसए भी अब हमारे खिलाफ हो गया, क्यों ऑटोमेटिकली हो गया। पाकिस्तान यूएसए का अलायंस का मेंबर था, तो अगर पाकिस्तान से हमारी लड़ाई है तो यूएसए पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा, ऑब्वियसली हमें तो करेगा नहीं। और चाइना से हमारा ऑलरेडी वॉर हो चुका था, चाइना हमारा भी दुश्मन था, दूसरे को सपोर्ट करते, चाइना पूरा सपोर्ट कर रहा था पाकिस्तान को इस वॉर में। तो in order to counter the US Pakistan China, यानी कि ये जो ट्रायंगल इन्होंने बना लिया था ना अपना, हमारे को जो है कमज़ोर करने का कि भाई हम तो तीनों मिलके डोमिनेट करेंगे इंडिया को, तो उसको काउंटर करने के लिए हमने क्या करा भैया, हमने साइन कर दी पीस ट्रीटी अपने जिगरी यार, फ्रेंडशिप ट्रीटी अपने जिगरी यार यूएसएसआर के साथ। हमने क्या करा, ठीक है भैया तुम यूएसए के साथ फ्रेंडशिप कर रहे हो, तुम यूएसए के अलायंस के, तुम्हारी यूएसए मदद करेगा, तुम्हारी चाइना मदद करेगा। हम अपने दोस्त को जो है फ़ोन लगाया, हमने यूएसएसआर को, हमने यूएसएसआर से साइन कर दी फ्रेंडशिप ट्रीटी। फ्रेंडशिप ट्रीटी 20 साल की, treaty of peace and friendship with Soviet Union in August 1971। अगस्त 1971 में हमने उनसे साइन कर दी। तो सोवियत यूनियन ने कहा अगर कोई भी बात होगी मैं पहले हूँ, I will help you, ठीक है। तो जैसे जो ये वॉर हुआ तो इसमें हमें पता था कि अगर हमें कोई भी दिक्कत आई तो सोवियत यूनियन हमारी वॉल बन के, हमारी ढाल बन के खड़ा है। Soviet Union super power guys, ठीक है। अगर यूएसए उनकी हेल्प करा तो हमारे पास सोवियत यूनियन थी, तो सोवियत यूनियन ढाल बन के हमारे सामने खड़ा था। हमारे पास भी अब हम अकेले नहीं थे, हमारे पास हमारा दोस्त बचाने के लिए था हमारे पास, ठीक है। तो हमने इसलिए साइन करी थी ट्रीटी। अब जब हमने ये ट्रीटी साइन कर दी तो भी हमारे नॉन अलाइनमेंट पे बहुत क्वेश्चन उठने लग गए, भाई हम आइडियलिज्म में थोड़ी जीते रहेंगे, ठीक है। हमने क्या करा, हमने जब ज़रूरत लगी तो हमने कहा था कि जो इंडिया को अपने इंटरेस्ट के लिए सही लगेगा हम वो फॉलो करेंगे। अभी तक हमारी foreign policy में नॉन अलाइनमेंट था, हमने कहा हम भी अलाइन थोड़ी हुए हैं, हमने बस treaty of peace and friendship sign करी है कि हमारी मदद करेगा यूएसएसआर। हमने ये थोड़ी कहा है कि हम उसके कैंप का हिस्सा बन गए, हम कम्युनिज्म फॉलो करेंगे, नहीं, हम फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड्स एक दूसरे की मदद करते हैं। ये ट्रीटी हमने साइन कर ली थी। अब इस समय पर हमारे पे क्वेश्चन उठे कि हमारा नैम कैसा है, हम तो जो है वैसे तो यूएसएसआर के साथ ट्रीटी साइन कर रहे हैं, वैसे कहते हैं कि नहीं है किसी भी कैंप का हिस्सा। तो इस समय पे हमारे नैम पे क्रिटिसाइज हुआ, बट हमें नैम की क्रिटिसिज्म से कुछ नहीं करना था, हमें अपनी कंट्री को प्रोटेक्ट करना था, हमें बांग्लादेश को फ्रीडम दिलानी थी। तो तब यूएसएसआर जो है हमारा दोस्त की तरह, हमारा बेस्ट फ्रेंड, हमारी मदद करने के लिए आता है। कभी आप डिटेल में पढ़ना चाहो तो there are many videos जिससे आप समझ सकते हो कैसे यूएसएसआर ने हमारी तब हेल्प करी थी। तो आफ्टर पाकिस्तान ने यूएसए से हेल्प ले ली थी और हमने भी भैया अपने दोस्त को बुला लिया था कि हमें कोई प्रॉब्लम होगी तो हमारा दोस्त हमारी मदद के लिए आएगा यूएसएसआर।
तरीके से पाकिस्तान
अब जो है काफ़ी सारा टेंशन चल ही रही होती है कि फाइनली 1971 में कब दिसंबर में जो है पाकिस्तान जो है हमारे पे अटैक कर देता है। फुल स्केल वॉर शुरू हो जाए, पाकिस्तान अटैक करता है और पता है कैसे अटैक करता है? एयरक्राफ्ट अटैक होने शुरू हो जाते हैं, यानी कि बॉम्बिंग होनी शुरू हो जाती है पंजाब में और राजस्थान के अंदर। आपको अगर पता हो तो रात के समय पर तब ब्लैकआउट होने का ऑर्डर दे दिया जाता था कि रात को कोई लाइट्स नहीं जलेंगी, कोई भी जो है कुछ कैंडल भी नहीं जलाएँगे, क्योंकि जहाँ पर लाइट दिखती थी वहाँ पर बॉम्ब गिरा देते थे। तो बिल्कुल ब्लैकआउट कर दिया गया था। आपकी बुक में एक फोटो भी दे रखी है एक न्यूज़पेपर की, जहाँ बॉम्बे में ब्लैकआउट डिक्लेयर करा हुआ है। तो इस तरीके से ब्लैकआउट हमें करना पड़ा क्योंकि ये एयर बॉम्ब कर रहे थे, एयरक्राफ्ट जो है बॉम्ब्स गिरा रहे थे। तो पाकिस्तान ने वेस्ट में आपका पंजाब और राजस्थान में एयर बॉम्बिंग करनी शुरू कर दी, एयरक्राफ्ट अटैक। और आर्मी जो थी वो जम्मू एंड कश्मीर में भेज दी। अब इंडिया ने कैसे रिटेलिएट करा? हमने आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों एरिया से जो है हमने रिटेलिएट करा अटैक्स को। वेस्टर्न फ्रंटियर पे भी, अब हमें तो वेस्ट पाकिस्तान से भी लड़ना था और ईस्ट पाकिस्तान से भी लड़ना था, एक ही जगह थोड़ी थी हमारे पास। तो वेस्टर्न फ्रंटियर पे भी हमने इनको रिटेलिएट करा और ईस्टर्न फ्रंटियर पर भी। ईस्टर्न फ्रंटियर यानी कि ईस्ट पाकिस्तान, जब हमारी आर्मी ईस्ट पाकिस्तान में गई तो जो ईस्ट पाकिस्तान की जनता थी उन्होंने हमें सपोर्ट करा, क्योंकि हम तो उनको हार्बिंगर्स ऑफ लिबर्टी थे, हम उनको आज़ादी दिलाने आए थे, तो उन्होंने हमें सपोर्ट करा, उन्होंने हमें welcome करा और इससे हमारी प्रोग्रेस बढ़ी। कुछ समय के अंदर ही विद इन टेन डेज हमने जो है पूरा का पूरा ढाका जो था, ढाका ईस्ट पाकिस्तान का आप कहो कि सिटी है और आज के समय के बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका। तो हमने ढाका को तीन साइड से ना पूरा का पूरा क्या कर लिया था, सराउंड कर लिया था, ठीक है। और हमने सराउंड कर लिया और उस समय पे जब हमने तीनों साइड से ढाका को सराउंड कर लिया तो जो 90,000 सोल्जर्स थे गाइस, नब्बे हज़ार सोल्जर्स पाकिस्तान आर्मी के सरेंडर कर देते हैं इंडिया को। This was a huge victory for India कि नब्बे हज़ार सोल्जर, एक इतनी बड़ी आर्मी हमारी आर्मी को जो है वो सरेंडर कर देते हैं, वो बिना लड़े जो है सरेंडर कर देते हैं। This was a very victorious situation for India. और तब हम लोग क्या डिक्लेयर कर देते हैं, वो आर्मी जो है आप देख सकते हो सरेंडर कर देती है। बुक में फ़ोटोज़ गिवन है आपको आ, किस तरीके से जो है सरेंडर किया गया था, ठीक है। और आप ये साइन करते हुए पिक्चर्स देख सकते हो। तो जो पाकिस्तानी आर्मी थी वो सरेंडर कर देती है इंडियन आर्मी को, नब्बे हज़ार सोल्जर हमें जो है सरेंडर कर देते हैं। उसके बाद अब हम लोग क्या कहते हैं, हम बांग्लादेश को एक जो है फ्री नेशन की तरह डिक्लेयर कर देते हैं और we declared a unilateral ceasefire, ठीक है। और बांग्लादेश को हमने कह दिया बांग्लादेश एक फ्री नेशन बन गया है। 1971 में we declare that Bangladesh is free now. और उसके बाद जो है जैसे कि अब फिर से एग्रीमेंट साइन होगा ना, पता है आपको एग्रीमेंट साइन होता है, वॉर खत्म होता है तो, तो अब प्राइम मिनिस्टर कौन थी, इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थी और वहाँ पे आ, कौन थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, ठीक है, वेस्ट पाकिस्तान में। तो वो और इंदिरा गांधी के बीच में एग्रीमेंट साइन होता है, इसको शिमला एग्रीमेंट कहते हैं। ये तीन जुलाई 1972 को साइन हुआ था टू रिटर्न टू पीस, कि भैया अब शांति का माहौल वापस से हम बरकरार रखेंगे, तो ये साइन हो जाता है। तो शिमला एग्रीमेंट आए तो याद रखना। और we helped Bangladesh और बांग्लादेश बन जाता है, ठीक है। अब ये जो हमारी विक्ट्री थी, इससे पूरे वर्ल्ड स्टेज पे हमारी इमेज जो थी वो बहुत उभर के आई, बहुत जुबिलियंट टाइम था इंडिया के लिए, यानी कि बहुत बड़ी सक्सेस, एक ग्रेट विक्ट्री थी हमारे लिए कि हमारी आर्मी की पार जो है।
और हमने कैसे जो है बांग्लादेश की हेल्प करी और हमारी आर्मी मिलिट्री की पावर जो है पूरे और एयरफोर्स की नेवी की पावर जो है पूरे के पूरे वर्ल्ड को दिख गई थी that now we were emerging as a you can say that we are self sufficient now, ठीक है। तो इस समय पे जो प्राइम मिनिस्टर कौन थी, प्राइम मिनिस्टर थी इस समय पे इंदिरा गांधी जी। तो उन वो ऑलरेडी लोकसभा में 1971 में इलेक्शन जीत चुकी थी, तो ये उनकी पॉपुलैरिटी को और ज़्यादा बढ़ा देता है जब उनकी लीडरशिप के अंडर में हम एक इतना बड़ा वॉर जो है वो जीत जाते हैं। और उसके बाद जब स्टेट लेवल पे इलेक्शंस हुए तो काफ़ी सारी कंट्रीज़ में फिर क्या स्टेट्स में सॉरी कांग्रेस की सरकार बनी। क्यों? क्योंकि सेंटर में तो जीती गई थी कांग्रेस, इंदिरा गांधी की सरकार आ ही गई थी, बट उसके बाद जब ये वॉर जीते तो काफ़ी सारे स्टेट्स में भी कांग्रेस की सरकार आ जाती है। बट इंडिया को अगर हम बात करें गाइज, ये वॉर से क्या हुआ, हमारा ये इनिशियल डेवलपमेंटल पीरियड था, हम अपनी फाउंडेशन रख रहे थे डेवलपमेंट के, हमने पाँच पाँच साल के प्लान बनाए थे, अपने गोल्स बनाए थे कि हमें इस तरीके से अपने पैसे को यूज़ करके, अपने रिसोर्सेज को यूज़ करके इंडिया में डेवलपमेंट लाना है। बट जैसे जैसे हमारे सामने सामने ये वॉर आते रहे तो हम अपने जो है आप कह सकते हो हम अपने डेवलपमेंटल गोल्स को उतने अच्छे से फोकस नहीं कर पाए, क्योंकि हमारे लिए और ज़रूरी हो गया था कि हम सबसे पहले अपना डिफेंस सेक्टर बनाएं, क्योंकि इंडिया की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी सबसे इंपॉर्टेंट है, इंडिया की सिक्योरिटी सबसे इंपॉर्टेंट है। तो हमने अपना डिफेंस सेक्टर को मजबूत करने के लिए जो है पूरी कोशिश करी। आप यहाँ देख सकते हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है वन मार्कर्स के लिए, जो हमारी स्केर्स रिसोर्सेज थी, ठीक है, हमारे पास आज़ादी के बाद हमारे पे इतनी रिसोर्सेज नहीं थी, अंग्रेज़ों ने बहुत जो है हमारे को एक्सप्लॉइट करा था, तो जो हमारी स्केर्स रिसोर्सेज थी उनको हमने स्पेशली 1962 में डिफेंस में लगाया, क्योंकि अगर कोई वॉर के टाइम पर अटैक करेगा तो हमारी मिलिट्री बिल्कुल जो है पावरफुल होनी चाहिए, ठीक है। तो हमने the department of defence production establish करा नवंबर में 1962 में। वन मार्कर क्वेश्चन मैं आपको हमेशा कहती हूँ, अगर आप मेरी वीडियो से पढ़ते हो तो आपको हाफ ईयरली हो, यूनिट टेस्ट हो, सबकी प्रिपरेशन हो जाएगी एक वीडियो देखने से ही। सारे वन मार्कर, इवन मैं लॉन्ग आंसर्स भी आपको मार्क करानी हो तो कॉपी लेके बैठो, मार्क करते रहो, ठीक है, या बुक रखो सामने एनसीईआरटी, मार्क करते रहो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट वन मार्कर। और फिर the department of defence supplies भी हमारा नवंबर 1965 में स्टैब्लिश होता है।
तो इस तरीके
तो हम कैसे हमने अपना डिफेंस सेक्टर को मजबूत करा, तो इसका इफेक्ट क्या हुआ जब हमने अपने रिसोर्सेज को डिफेंस सेक्टर में जो है वहाँ पे जो हमने यूज़ करा था। और अगर आपको बताऊँ तो वॉर के बाद इंडिया में इकोनॉमिक क्राइसिस भी आ गए थे, तो इस वजह से हमारा जो फोर्थ फाइव ईयर प्लान था वो डिले हो गया। तो if you remember plan holiday, देखो ये सब चैप्टर्स कनेक्टेड हैं, ठीक है। तो प्लान हॉलीडे हमने करी थी, आपको याद होगा 66 में थर्ड प्लान एंड हुआ, बट फोर्थ प्लान तो 69 में चालू हुआ। तो ये जो हमने प्लान हॉलीडे करी थी वो इसलिए करी थी क्योंकि देखो जब चाइनीज़ इन्वेजन हुआ था ना, उसके बाद से ही हम अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करने में लग गए थे। फिर 1965 में चाहे पाकिस्तान ने भी अटैक करा, तो तब तक हम अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग कर रहे थे, इसलिए हमने अपना डिफेंस जो है आप कह सकते हो पावरफुल बनाने के लिए अपनी रिसोर्सेज को वहाँ लोकेट करा था।
में खर्चा।
तो इसलिए हमने फोर्थ प्लान को एक हॉलीडे की तरह लिया था और उसको हमने क्या कर दिया था, उसको हमने डिले कर दिया था। तो विद this guys आपका ये टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। अब एक और शॉर्ट हमारे को बता रखा है अबाउट the Kargil confrontation, ठीक है। तो in the early part of 1999, ठीक है, 1999 के शुरुआती दौर की बात है, तो आपको एलओसी पता है, लाइन ऑफ कंट्रोल जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर एंड हमारे कश्मीर के बीच में जो है बनाई गई है। तो एलओसी पे जो है क्या होता है, मश्को, द्रास और काकसार और बटालिक एरियाज़ को ऑक्यूपाई कर लिया था मुजाहिदीन्स ने with the help of Pakistan army. तो मुजाहिदीन जो थे उन्होंने पाकिस्तान आर्मी की हेल्प से हमारे काफ़ी सारे एरिया को एलओसी के आगे जो है ना, जो एलओसी के हमारी वाली साइड पे थे, इंडियन साइड पे थे, हमारे इंडिया के, तो उसको जो है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाली नहीं, जो हमारी साइड पे थे उनको इन्होंने कैप्चर करना शुरू कर दिया। And this led to the Kargil conflict, ठीक है। अब ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ था मई में, जून में 1999 में, और इस कॉन्फ्लिक्ट को जो है हमने पूरा का पूरा एक आप कहो कि इसमें भी जो है बैटल हुई थी between Pakistan army and Indian army, और 26 जुलाई 1999 तक हमने सारे के सारे अपने एरियाज़ को रिकवर कर लिया था। तो Kargil conflict drew attention of the world wide for the reasons that only one year prior to that both India and Pakistan had attain nuclear capability. तो कारगिल कॉन्फ्रंटेशन के बाद में पूरा वर्ल्ड ऐसे था, बड़ा बड़ा बड़ी सरप्राइज में, शॉक में। क्यों? क्योंकि भैया जो ये कारगिल कॉन्फ्रंटेशन हुआ था 1999 में, उससे एक साल पहले ही इंडिया ने भी न्यूक्लियर वेपन जो है वो टेस्ट कर लिए थे और ये पाकिस्तान के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स आ गए थे। तो सब भैया सब डरे हुए थे, पता चले कहीं न्यूक्लियर वेपन ही कोई छोड़ दे, तो सब बहुत डरे हुए थे कारगिल कॉन्फ्रंटेशन के टाइम पे। तो सबकी नज़रें थी इस वाले हमारे कारगिल कॉन्फ्रंटेशन पे, ठीक है। तो ये जो हमारी आर्मी ने डील कर लिया था। तो अब न्यूक्लियर वेपन्स की जब बात हो ही गई है तो चलो पढ़ते हैं इंडिया की न्यूक्लियर पॉलिसी, ठीक है, क्योंकि foreign policy में एक बहुत बड़ा योगदान होता है न्यूक्लियर पॉलिसी का भी। क्या थी हमारी इंडिया की न्यूक्लियर पॉलिसी जब हमारा इनिशियल ईयर्स थे इंडिपेंडेंस के बाद, और आज के समय पे जब प्रधानमंत्री मोदी जी की सरकार है, अब हमारी न्यूक्लियर पॉलिसी में क्या क्या चेंजेस आए हैं, अब हम ये भी पढ़ेंगे। ओके, ओके, तो अब हमें पढ़ना है इंडिया न्यूक्लियर पॉलिसी। हमारे न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो हमने कैसे अटेन करे और वहाँ क्या क्या लीडर्स का क्या क्या उस समय पे आ, सोच थी related to nuclear weapons, and अभी क्या हमारा जो है आ, क्या एजेंडा है related to our nuclear weapons, वो हम समझेंगे। तो मई 1974 में हमने अपनी टेस्टिंग शुरू कर दी थी न्यूक्लियर वेपन्स की, ठीक है। हमने अपने न्यूक्लियर वेपन्स को टेस्ट करना शुरू कर दिया था। एंड uh, कब हुआ था ये? मई 1974 में। एक कोड नेम है जिसके तहत हमने न्यूक्लियर टेस्टिंग करी थी, बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में, और कहाँ पे हुई थी, ठीक है, ये भी मुझे बताओ, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ये नॉलेज आपको होनी चाहिए, ठीक है। तो मई 1974 में इंडिया ने अपना फर्स्ट न्यूक्लियर एक्सप्लोजन टेस्ट करना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। अब जो है गाइस, नेहरू जी की अगर हम बात करें तो नेहरू जी जो थे वो साइंस और टेक्नोलॉजी में बिलीव करते थे, बट वो किस लिए बिलीव करते थे? इकोनॉमी को मॉडर्न करने के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी में वो बिलीव करते थे, ठीक है। और अगर जब आपको पता है कि काफ़ी समय तक जब तक नेहरू जी ने रूल करा वो हमारे फॉरेन मिनिस्टर भी थे, ठीक है, तो उस समय पे न्यूक्लियर पॉलिसी का हमारा क्या सीन था ये देखते हैं। तो a significant component of his industrialisation plan was the nuclear programme that was initiated in late nineteen ठीक है। तो उनके इंडस्ट्रियलाइजेशन प्लान में न्यूक्लियर प्लान की भी जो है 1940s में उन्होंने जो है उसके ऊपर फोकस करा था। उनके अकॉर्डिंग जो है वो क्या चाहते थे कि जो न्यूक्लियर एनर्जी है, एटॉमिक एनर्जी है, इन्हें हमें पीसफुल पर्पसेस के लिए यूज़ करना चाहिए। वो न्यूक्लियर वेपन के खिलाफ थे, ठीक है, वो न्यूक्लियर वेपन्स के खिलाफ थे। वो चाहते थे ये जो है इनको हम क्यों यूज़ करें, इनको हम अपने पीसफुल पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
एनर्जीज एटम्स
तो under the guidance of Homi J Bhabha उन्होंने क्या करा, he wanted to generate atomic energy for peaceful purposes और वो अगेंस्ट थे न्यूक्लियर वेपन के। इवन उन्होंने जो सुपर पावर्स थी यानी कि यूएसए को, यूएसएसआर को काफ़ी प्लीड करा कि आप डिसआर्ममेंट करो, आप अपने न्यूक्लियर वेपन जो इतने ढेर इकट्ठे कर रखे हैं उनको जो है एंड करो, इससे जो है वर्ल्ड को फ़ायदा नहीं होने वाला है, ये सही नहीं है हमारे लिए। बट कोई जो है सुनी नहीं गई। इनफैक्ट न्यूक्लियर आर्सेनल तो that kept rising, इतने इन्होंने न्यूक्लियर वेपन्स बना लिए थे यूएसए और यूएसएसआर ने। यही तो था कोल्ड वॉर कि न्यूक्लियर वेपन्स बन रहे थे सबके अपने अपने, यूएसए अपने इकट्ठे कर रहा था, यूएसएसआर अपने कर रहा था, ठीक है। अब क्या हुआ जब कम्युनिस्ट चाइना ने कंडक्ट कर लिया न्यूक्लियर टेस्ट, कब? अक्टूबर 1964 में। अक्टूबर 1964 हमारे पड़ोसी पे न्यूक्लियर वेपन आ गया, समझ लो आप कि इन्होंने टेस्टिंग अपनी शुरू कर दी थी। तो ये जो फाइव न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स थी, कौन सी स्टेट्स बोल रही हूँ मैं, स्टेट मतलब कंट्री हो गया, ठीक है। तो ये जो फाइव न्यूक्लियर वेपन वाली कंट्री हो गई, कौन कौन सी बन गई अब? यूएसए, यूएसएसआर, यूके यानी कि ब्रिटेन पे भी था, फ्रांस पे भी था, अब चाइना पे भी आ गया। तो ये क्या करते हैं, अब जब ये जो है इनके पास अपना तो न्यूक्लियर वेपन आ गया, तो ये क्या पूरे वर्ल्ड को डोमिनेट करना शुरू कर देते हैं और एक इतनी अनजस्ट ट्रीटी जो है इम्पोज करने की कोशिश करते हैं वर्ल्ड पे। What they made nuclear non proliferation treaty NPT, ठीक है, ऑफ 1968, ठीक है। और इसमें इन्होंने क्या कहा पूरे वर्ल्ड को कि कुछ ऐसा टाइम पीरियड दे दिया कि इससे पहले पहले जिन कंट्रीज़ ने न्यूक्लियर वेपन बना लिया बनाए, उसके बाद जो है न्यूक्लियर वेपन की टेस्टिंग पे बैन लगा दिए, क्योंकि न्यूक्लियर वेपन की टेस्टिंग होती है स्पेस में, अंडरग्राउंड, तो टेस्टिंग पे बैन लगाने इन्होंने शुरू कर दिया। इन्होंने कहा कि इस ईयर से पहले, कुछ ईयर है पूरा वो एनपीटी में आप पढ़ सकते हो, इस ईयर से पहले जिसने न्यूक्लियर वेपन बना लिया बना लिया, आगे नहीं बनाओगे। और काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने एनपीटी को साइन भी कर दिया, बट हमने इंडिया ने हमने कहा भाई हम क्यों साइन करेंगे एनपीटी को, तुमने न्यूक्लियर वेपन बना लिए तो भैया तुम्हारे पास ही रहेंगे, अब हम नहीं रहेंगे, ये तो बहुत ही अनजस्ट ट्रीटी है, जैसे कि अब तुम्हारी बैटिंग हो गई है तो अब हमें नहीं खेलने दोगे, ऐसे वाली बात हो गई है ये। नहीं भैया, हमने कहा हम नहीं साइन करते हैं इस वाले ट्रीटी को। इंडिया ने अपना फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट करा, it was termed as a peaceful explosion, हमने पीसफुल पर्पसेज के लिए जो है टेस्ट करा। India argued that it was committed to the policy of using non nuclear weapon only for peaceful. हमारी जो foreign policy थी, हमारी जो न्यूक्लियर पॉलिसी थी, उसमें उनने हमने क्या हाईलाइट करा कि हम न्यूक्लियर टेस्ट कर रहे हैं वो किस लिए कर रहे हैं, हम पीसफुल पर्पसेस के लिए कर रहे हैं और हम एनपीटी का हिस्सा नहीं बनेंगे, it is an unjust policy, ठीक है।
कि हम जो न्यूक्लियर।
अब ये जो पीरियड था जिसमें हमारा न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट हुआ, ये काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट पीरियड था हमारे अपनी कंट्री के लिए भी। क्यों? क्योंकि उस समय पे अरब इसराइल वॉर चल रहा था। अभी इसराइल आपका एडेड टॉपिक है तो इसराइल और इंडिया के रिलेशन भी पढ़ने हैं, याद रखना। तो इसराइल और अरब का वॉर चल रहा था 1973 में, तो ऑयल प्राइसेस बहुत राइज हो गए थे। तो ऑयल, एक तो तेल इतना महंगा हो गया तो समझ लो कंट्री में महंगाई चल रही थी, और इस समय पे हमें क्या करना पड़ा, इस समय पे हम अपना न्यूक्लियर टेस्ट भी कंडक्ट कर रहे थे, तो न्यूक्लियर टेस्ट में भी खर्चा आया था, तो इंडिया में बहुत हाई इन्फ्लेशन हो गई थी इस समय में, ठीक है।
और पॉइंट है जो
और आपको पढ़ना है that is, ये आपकी बुक में एडेड टॉपिक है इंडियाज न्यूक्लियर प्रोग्राम के अंडर में, ठीक है। ये एक बॉक्स में दे रखा है फास्ट फॉरवर्ड में, इसे भी पढ़ते हैं। अभी मैंने आपको जब कारगिल कॉन्फ्रंटेशन बताया तो मैंने कहा 1998 में, सॉरी 1999 में जब कारगिल कॉन्फ्रंटेशन हुई है उस समय में सबकी नज़र हमारे ऊपर थी, क्योंकि उससे पहले हमने न्यूक्लियर वेपन जो है वो हमारे ने एक्वायर कर लिए थे। अभी अब मैंने आपको क्या पढ़ा कि अभी हमने न्यूक्लियर टेस्ट करे थे पीसफुल पर्पसेस के लिए, तो अब पढ़ते हैं जो न्यूक्लियर वेपन्स थे वो उन कब से एक्वायर करते हैं हम। तो यहाँ पे फिर से एनपीटी के बारे में बताया गया है कि इंडिया ने जो एनपीटी थी, non proliferation treaty, nuclear non proliferation treaty, उसको जो है अपोज करा। क्यों? क्योंकि इसमें जो ये पांच न्यूक्लियर वेपन कंट्रीज थी, यूएसए, यूएसएसआर, चाइना, यूके और आप कहो फ्रांस, ये क्या करना चाह रहे थे कि इनके पास वेपन्स है और ये बाकी कंट्रीज़ को नहीं चाहते थे कि वो अपने वेपन्स डेवलप करें और वो पावरफुल हो। तो इंडिया ने इस ट्रीटी को अपोज करा और इंडिया ने इस ट्रीटी को साइन करने से मना कर दिया। और साथ ही के साथ जब सी टी बी टी हुई, कॉम्प्रहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी जब बनी, तो इंडिया ने उसको भी, ये सब ट्रीटीज़ क्यों बन रही थी मैं आपको सिंपल बताती हूँ। इन्होंने बहुत सारे न्यूक्लियर वेपन इकट्ठे कर लिए थे, अब इन्हें लग रहा था बाकी कंट्रीज भी न्यूक्लियर वेपन्स बनाएंगी, तो इन्हें डर था, तो इन्होंने कहा हम अपने भी कुछ कम कर देंगे, तुम अपने मत बनाना भाई, तुम्हारे पे तो सौ हैं तो तुम सौ में से पचास घटा दोगे, हमारे पे तो एक भी नहीं और हम अपने बनाने ही बंद कर दे, ऐसा ये कोई बात हुई। तो ये ये चाह रहे थे कि बाकी कंट्रीज अब न्यूक्लियर वेपन्स नहीं बना और हम अपने कुछ एक दो जो है उनको डिसआर्ममेंट कर देंगे, हम अपने एक दो त्याग देंगे, बट हम जो है हमने कहा नहीं भैया, हमारी अपनी पॉलिसी अपने हिसाब से चलेगी, हम ये सब ट्रीटी वीटी साइन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इंडिया ने पहला अपना न्यूक्लियर टेस्ट करा, उसके बारे में हमने पढ़ लिया। उसके बाद मई में 1998 में हमने सीरीज ऑफ न्यूक्लियर टेस्ट करे, हमने बहुत सारे न्यूक्लियर टेस्ट करे अपने से, हमने अपनी कैपेसिटी दिखाई न्यूक्लियर एनर्जी की फॉर मिलिट्री पर्पसेस, कि अब हम अपनी न्यूक्लियर एनर्जी को मिलिट्री पर्पस के लिए भी यूज़ करेंगे, उसके लिए हम अपना जो है तैयारी कर रहे हैं।
डिमोन
पहले हमने पीसफुल पर्पसेस के लिए एक्सप्लोजन्स करके देखे थे, अब हमारे 1998 में क्या करा था, न्यूक्लियर एनर्जी जो है उसको जो है फॉर मिलिट्री पर्पस के लिए हमने जो है टेस्टिंग शुरू कर दी थी अपनी। पाकिस्तान सून फॉलोड, अब पाकिस्तान हमने करा तो पाकिस्तान ने भी फॉलो करना शुरू कर दिया, thereby increasing the vulnerability of the region to a nuclear explosion. अब भाई पाकिस्तान ने न्यूक्लियर वेपन बना लिया तो बहुत वल्नरेबल सिचुएशन हो गई थी, बहुत ही खतरनाक सिचुएशन हो गई थी कि अब क्या होगा, अब दोनों ही कंट्रीज में न्यूक्लियर वेपन्स आ गए थे। International community was extremely critical of the nuclear test in the subcontinent and sanctions were imposed on both India and Pakistan which were subsequently waived. अब भैया हम जब आ, ये बना रहे थे अपने अपनी पाकिस्तान ने बनाना शुरू कर दिया अपना न्यूक्लियर, हम तो बना ही रहे थे। तो बाहर का देश जो है उनको लग रहा था भैया ये इस कॉन्टिनेंट में अगर न्यूक्लियर वेपन बन रहा है, कुछ अगर वॉर टाइप सिचुएशन हुई तो कुछ न्यूक्लियर अटैक्स ना हो जाए, इसलिए वो हमारे पे सैंक्शंस लगा रहे थे। सैंक्शंस अभी अभी हाल ही में आपने न्यूज़ में समझे होंगे सैंक्शंस क्या होते हैं, तो हमारे पे सैंक्शंस लगे कि हम अपनी टेस्टिंग ना करें। बट इंडिया ने अपनी न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन ने उस समय में बहुत क्लियर कर दिया कि हम लोग क्या करेंगे, हम नो फर्स्ट यूज़ में बिलीव करते हैं कि हम अपनी तरफ से पहली बारी में जो है न्यूक्लियर अटैक नहीं करेंगे। हमने ग्लोबल लेवल पे जो है अपना कमिटमेंट दिया कि हम जो है हमारी तरफ से हम पहल करने में बिलीव नहीं करते कि हम न्यूक्लियर अटैक करेंगे।
ऐसे
और साथ ही के साथ में हमने ये कहा कि अगर आप कुछ न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट ट्रीटी ऐसे बनाओगे जो डिस्क्रिमिनेटरी ना हो, जैसे ये तुमने एनपीटी बनाई कि बनाओ ही मत अपने न्यूक्लियर वेपन, तो अगर कोई तुम नॉन डिस्क्रिमिनेटरी जो ट्रीटी बनाओगे तो शायद हम उनमें जो है पार्टिसिपेट करेंगे और हम नो फर्स्ट यूज़ की पॉलिसी में बिलीव करते हैं। ऐसा हमने 1998 में न्यूक्लियर जो अब हमने अपने टेस्टिंग करी फॉर मिलिट्री पर्पस उसके बाद समझा दिया, क्योंकि सबको लग रहा था इंडिया पे भी न्यूक्लियर वेपन आ गया, पाकिस्तान में भी आ गया, अगर वॉर होगा तो बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन हो गई, तो पूरे वर्ल्ड ने हमारे पे सैंक्शंस लगाए। जब सैंक्शंस लगाए तो हमने अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी में ये दिखाया कि हम मिनिमम न्यूक्लियर यूज़ करेंगे और ये भी कहा कि भैया नो फर्स्ट यूज़ है हमारा, और अगर आप ग्लोबल लेवल पर चाहते हो कि हम आपको सपोर्ट करें डिसआर्ममेंट में तो एक नॉन डिस्क्रिमिनेटरी ट्रीटीज़ बनाओ आप, तब हम करेंगे, ठीक है। ये आपका एडेड टॉपिक है, ठीक है, ये ऐड हुआ है टॉपिक और ये इंपॉर्टेंट बात है जो हमारे को समझनी है अपनी पूरे इस चैप्टर में और न्यूक्लियर पॉलिसी के लिए इसे समझना ज़रूरी है। अभी तक क्या था हमारा नो फर्स्ट यूज़ और हम पीसफुल पर्पसेस के लिए ही अपने न्यूक्लियर वेपन्स इकट्ठे कर रहे हैं, बट हाँ हम डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज़ का हिस्सा नहीं बनेंगे, अच्छी पॉलिसी बनाओगे तो हम उनका हिस्सा बनेंगे, ठीक है। अब जो है अब की अगर हम प्रेजेंट सिचुएशन की बात करें तो फिर से इंडिया ने यही कहा है कि हम हमेशा न्यूक्लियर पॉलिसी जैसे भी है हमारी हमारी न्यूक्लियर पॉलिसी जो है वो पीस ओरिएंटेड रहेगी और हमने जो है अभी तक क्या नो फर्स्ट यूज़ को रिफ्लेक्ट करा है कि हम पहल नहीं करेंगे। बट आजकल के ज़माने को देखते हुए कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में जो चल रहा है, प्रेजेंट पॉलिटिकल सिचुएशन जो चल रही है, प्रेजेंट सिचुएशन जो ग्लोबल वर्ल्ड में चल रही है, उसको देखते हुए इंडिया ने ये क्लियर कर दिया है, हमने ग्लोबल वर्ल्ड में पूरा ग्लोबल स्टेज पे ये क्लियर कर दिया है कि जो ये हमारी नो फर्स्ट यूज़ की पॉलिसी है ना कि हमने कहा कि हम पहल नहीं करेंगे न्यूक्लियर वेपन की, तो ये हम रिव्यू और चेंज भी कर सकते हैं, यानी कि ये डिसीजन हमारा बदल भी सकता है। ऐसा नहीं हमने कहा है नो फर्स्ट यूज़ तो मतलब ये नो फर्स्ट यूज़ है, नहीं, हम इस सिचुएशन को बदल भी सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं in consonance with India's regional national security, कि अगर हमारी खुद की कंट्री की सिक्योरिटी या हमारे किसी एक रीजन की सिक्योरिटी से रिलेटेड भी अगर कोई बात आएगी तो हम अपनी ये नो फर्स्ट यूज़ वाली पॉलिसी को चेंज कर देंगे, हम फर्स्ट यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ग्लोबल वर्ल्ड को हमने ये मैसेज दे दिया है दैट अभी हमारी जो पॉलिसी है, अभी हमने करी नहीं है चेंज that हम नो फर्स्ट यूज़ में बिलीव नहीं करते, we do believe in no first use, हम पहल नहीं करेंगे, ठीक है। बट अगर हमारी कंट्री की सिक्योरिटी पे कोई बात आती है, हमारी नेशनल सिक्योरिटी पे अगर कोई बात आती है, देश की सिक्योरिटी पे अगर कोई बात आती है, देश के किसी एक रीजन की सिक्योरिटी पे अगर बात आती है, तो तब हम अपनी इस पॉलिसी को रिव्यू यानी कि बदल सकते हैं, ये हमने कह दिया है। In addition to this India is committed to ensuring its membership in nuclear suppliers group. Plus हम जो एनएसजी है न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप उसका हिस्सा रहेंगे। एनएसजी की फुल फॉर्म याद कर लेना। और अभी भी हम जो अनजस्ट ट्रीटीज़ है जैसे कि एनपीटी, न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन ट्रीटी और सीटीबीटी, इनका हिस्सा नहीं है, इनका हम हिस्सा नहीं बन रहे हैं, ठीक है। तो ये गाइस, तो विद this आपका ये chapter according to your book complete हो चुका है।
ओके हमारी
अगर आप अपनी बुक में इस चैप्टर को देखोगे, इस चैप्टर का नाम लिखा है इंडियाज एक्सटर्नल रिलेशन, तो बुक के अकॉर्डिंग जितने पेजेस हमें गिवन थे हमने पढ़ लिए। इवन एडेड टॉपिक जो है हमारा, एडेड टॉपिक कौन सा, न्यूक्लियर पॉलिसी वाला, वो भी मैंने आपको पढ़ा दिया। अब आगे के एडेड टॉपिक को गाइस पढ़ना शुरू करते हैं, तो उसके लिए एक बार हम अपने सिलेबस वाले जो है पीडीएफ पे चलते हैं। वहाँ से गाइस मैं आपको बता देती हूँ कि आपको, वैसे मैंने सिलेबस की डिटेल वीडियो भी बनाई है, अगर तुम्हें सिलेबस समझना है और कौन सा कहाँ से पढ़ोगे वो भी देख सकते हो, बट अभी यहाँ पे देख लो, इस चैप्टर की आपको सारी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी। ये चैप्टर का नाम क्या है, इंडियाज foreign policy, सारा हम इस वीडियो में पढ़ चुके हैं। प्रिंसिपल्स ऑफ foreign policy ये सब हमने पढ़ लिया। इंडिया चेंजिंग रिलेशनशिप हमने पढ़ना इस चैप्टर में काफ़ी कुछ पढ़ा। अब देखो यहाँ सबसे पहले बता रखा है India changing relationship with USA, USA के साथ हमारे चेंजिंग रिलेशनशिप। अब भैया इस चैप्टर में बुक में एनसीईआरटी में तो यूएसए का नाम भी नहीं है, कोई यूएसए से डायरेक्ट हमारा कुछ रिलेशनशिप बताया नहीं है, फिर कहाँ से पढ़े? तो आपको पता है आपकी बुक वन में एक चैप्टर है यूएस हेजिमनी, ठीक है, तो वो चैप्टर तो डिलीट हो चुका है, बट उसमें यूएसए और इंडिया के रिलेशन दिए हैं, वो हम वहाँ से कवर कर लेंगे। वो मैं अभी आपको वीडियो में करा देती हूँ, कोई टेंशन नहीं है, इस वीडियो में से देख लेना, डन, ठीक है। उसके बाद बायलैटरल चैप्टर पढ़ा है, उसमें जो यूएसएसआर और इंडिया का रिलेशनशिप है वही रिलेशनशिप आप यहाँ मेंशन कर देना, ठीक है।
लोगों ने एंड ऑफ रशिया।
फिर आप यहाँ देखो चाइना का रिलेशनशिप, तो चाइना का जो रिलेशनशिप है इंडिया के साथ, उसमें हमने अभी वॉर्स पढ़े हैं चाइना के इंडिया के साथ, बट चाइना से हमारा इकोनॉमिक रिलेशनशिप कैसे थे वो हम कहाँ से पढ़ सकते हैं, साउथ एशिया वाला जो चैप्टर है बुक वन का, वहाँ से पढ़ेंगे, ठीक है। तो जब साउथ एशिया में से वो कवर कर लिया तो ये भी हो गया। फिर आया ये इसराइल लिखा है, इसराइल अभी पढ़ा देती हूँ आपको, एडेड टॉपिक में गिवन है। उसके बाद हमारा रिलेशनशिप हमारे नेबर्स के साथ, नेबर्स के साथ पाकिस्तान कवर कर लिया इस चैप्टर में, बांग्लादेश कवर कर लिया इस चैप्टर में, ठीक है। इकोनॉमिक रिलेशन की बात करोगे तो इकोनॉमिक रिलेशन जो है वो सब कवर होंगे साउथ एशिया वाले चैप्टर से। भूटान, नेपाल, श्रीलंका की भी अगर बात करो, भूटान का हमारा रिलेशन कैसा है, नेपाल और हमारा रिलेशन कैसा है, श्रीलंका हमारा रिलेशन कैसा है, गाइस ये सब कवर हो रहा है आपकी बुक वन का चैप्टर जो कंटेम्प्रेरी साउथ एशिया है या South Asia in the contemporary world, उस चैप्टर से ये सब हमारे नेबर्स के साथ कैसा रिश्ता है हमारा, वो सब कवर हो रहा है। इसमें ऐड कर दिया, आप पढ़ना वहीं से, ठीक है। एक वीडियो देखिए आपने जब साउथ एशियन कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड की, तो ये सब टॉपिक्स आपके कवर हो रहे हैं। लास्ट एक रिलेशनशिप है हमारा ये म्यांमार के साथ। म्यांमार वाला हमारा इसमें नहीं दे रखा ज़्यादा साउथ एशियन कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में, तो म्यांमार वाला मैं आपको भी इस वीडियो में करवा दूंगी। और इंडियाज़ न्यूक्लियर प्रोग्राम ये तो हमने कर ही लिया है, ठीक है। तो सारा का सारा चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा एक इस वीडियो को देख के। और जब आप देख रहे हो एंड ऑफ बायपोलैरिटी तो रशिया का रिलेशन हो गया, South Asia and the contemporary world वाला चैप्टर देखोगे तो बाकी के एडेड टॉपिक्स कंप्लीट हो जाएंगे और ये चैप्टर आपका फुल कंप्लीट है इस वीडियो से। तो अब हमें क्या पढ़ना है, कंफ्यूज मत होना, अब ब्लू पेन से दिखाती हूँ। अब हमें क्या चीज़ें अब एक्स्ट्रा पढ़नी है? यूएसए का रिलेशन हेजिमनी वाले चैप्टर से कराती हूँ। इसराइल का रिलेशन सीबीएसई ने बताया है। म्यांमार का रिलेशन सीबीएसई ने बताया नहीं है, खुद से पढ़ लेते हैं। भूटान का, नेपाल का, श्रीलंका का, रशिया का, ये सब हमने अपनी बुक वन से कवर कर लेना है। तो चलो अब देखते हैं हम इंडियाज़ रिलेशनशिप विद यूएसए, ठीक है। अमेरिका से हमारा रिलेशनशिप कैसा था, कैसा है। तो कोल्ड वॉर के टाइम पे इंडिया का तो बहुत क्लोज टाई हो गया था यूएसएसआर से। क्यों हो गया था? क्योंकि भैया हमने वो ट्रीटी नहीं साइन करी फ्रेंडशिप वाली, क्यों करी? वो भी हम मजबूरी थी हमारी, क्योंकि हमारे पे तो ये ट्रायो बना के अटैक कर रहे थे इंडिया के ऊपर कौन? यूएसए, पाकिस्तान और चाइना। तो हमने फ्रेंडशिप बना ली थी अपने यूएसएसआर से। बट जब यूएसएसआर कोलैप्स हो गया तो हमारे वर्ल्ड स्टेज में हमारा दोस्त हमारा दोस्त तो वही कोलैप्स हो गया। अब हम आ, हमारा फ्रेंड कौन है, ठीक है, यूएसए तो नहीं था ना उस समय पे। और उस समय पे हमारे कंट्री में भी 1991 में सोवियत यूनियन अलग हो गया, डिसइंटीग्रेट हो गया। और 1991 में ही इंडिया ने अपनी इकोनॉमी को लिबरलाइज करा था। हम इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लाए थे इंडियन इकोनॉमी चैप्टर गाइस मैं इंडियन इकोनॉमी भी पढ़ाती हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है, जाके पढ़ सकते हो। Economics is also there on my channel. तो 1991 में पूरा चैप्टर पढ़ा है हमने, कैसे जो है इंडिया ने अपने दरवाजे खोल दिए थे, हमने फॉरेन कंट्रीज से डील करना शुरू कर दिया था, ठीक है। तो ग्लोबल इकोनॉमी पे हम एक बहुत बड़े एक प्लेयर की तरह आते हैं। अब हमने अपने दरवाजे खोल दिए थे, तो उसके बाद से हमारे रिलेशनशिप जो यूएसए के साथ है ना, वो थोड़े चेंज होने शुरू होते हैं। तो आप ये सब पॉइंट्स मेंशन करते रहना। ये सीबीएसई का ही आप कह सकते हो, ये जो हमारा रेफरेंस मटेरियल्स होते हैं ना, जो स्टडी मटेरियल गिवन होते हैं हमारे को, ये 2021-22 का स्टडी मटेरियल से मैंने इन्फॉर्मेशन एक्सेस करी है, ठीक है। तो इकोनॉमिक रिलेशन जो थे गाइस हमारे, वो यूएसए के साथ अच्छे होने, बहुत ही स्ट्रॉन्ग होने स्टार्ट हो जाते हैं 1990s के बाद से।
ओके, तो
क्यों? क्योंकि 1990s में हमने भी एलपीजी अडॉप्ट कर ली और उसके बाद 1990s का जो ये दौर था, 1991 में सोवियत यूनियन डिसइंटीग्रेट हो गया और हम पूरे वर्ल्ड स्टेज पे अब एक ऐसे देश की तरह सामने थे कि हाँ भाई हम लिबरलाइज हो गए हैं, अब आप हमारे इन्वेस्टमेंट करने आ सकते हैं, now we are globalised. तो इसलिए हम और यूएसए का जो फ्रेंडशिप थी वो और जो रिलेशनशिप है वो और अच्छे से इस्टेब्लिश होना शुरू हो जाता है। हमारा और यूएसए का काफ़ी सारे एरियाज़ में हम लोगों ने एक दूसरे को सपोर्ट करा, चाहे वो सिक्योरिटी हो यानी कि टेररिज्म से लड़ने के लिए, चाहे वो एनर्जी हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो, we supported each other. India और यूएसए के इकोनॉमिक रिलेशंस काफ़ी अच्छे हो गए। जैसे कि इंडिया जो था वो यूएसए जो है इंडिया का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर बन गया इन गुड्स एंड सर्विसेज। तो अभी देखते हैं इंडिया एंड जो हमारा क्या है यूएसए उसके इकोनॉमिक रिलेशंस। यहाँ आप देख सकते हो ये इकोनॉमिक रिलेशन है इंडिया के और यूएसए के। तो सबसे पहले overall India US bilateral trade in goods and services has increase from 126 billion dollar in 2017 to 142 billion dollars in 2018। तो आप यहाँ देख सकते हो कि हमारा ट्रेड, बायलेटरल ट्रेड जो हो रहा है आपस में कंट्रीज में, वो कितना इंक्रीज हो रहा है। तो यानी कि we are cooperating with each other, we are having good relation, तभी तो हमारा ट्रेड बढ़ रहा है, ठीक है। अगर 19-20 की बात करें तो बायलेटरल ट्रेड हो गया हमारा 88.75 बिलियन, ठीक है।
और एक और मेजर एरिया है जहाँ पे यूएसए और इंडिया एक दूसरे को सपोर्ट करता है, that is counter terrorism, यानी कि टेररिज्म के खिलाफ जंग के लिए इंडिया और यूएसए एक दूसरे की मदद करता है। नेसेसरी इंफॉर्मेशन जो होती है उसके लिए हम लोग शेयर करते हैं यूएसए के साथ नेसेसरी इंफॉर्मेशन, और यूएसए हमारे साथ करता है टेररिज्म के मामले में, और टेक्नोलॉजी का एक्सचेंज वो सब भी हमारा यूएसए के साथ होता है। यूएसए ये यूएस हेजिमनी वाले चैप्टर में हमें गिवन है यूएसए इंडिया के रिलेशन के।
ऑब्जर्व
Economic wise trade, bilateral trade का मैंने आपको तीन एग्जांपल दे दिया, आप 2020-21 का भी मेंशन कर सकते हो कैसा हमारा ट्रेड रिलेशन है यूएसए और हमारा। और जो है आप आगे ये भी मेंशन कर सकते हो, जैसे ही तो बुक में ही मेंशन है एनसीईआरटी में कि यूएसए जो है इंडिया का 65% जो है टोटल एक्सपोर्ट सॉफ्टवेयर सेक्टर में कंज्यूम करता है। जितना जितना भी सॉफ्टवेयर, ठीक है, टेक्नोलॉजी जितनी भी हम वो एक्सपोर्ट करते हैं उसमें से 65% तो हम यूएसए को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। 35% जो टेक्निकल स्टाफ है बोइंग का, बोइंग क्या है मुझे बताना कमेंट सेक्शन में ज़रा। बोइंग एक बहुत बड़ी कंपनी है, कौन सी कंपनी है, क्या बनाती है ये? तो ये जो कंपनी है बोइंग, इसमें 35% टेक्निकल स्टाफ जो है वो इंडिया का है, ठीक है। इतने सारे इंडियन सिटीजन्स वहाँ काम कर रहे हैं, ठीक है। Indian works in Silicon Valley, जरा देखना कितने इंडियन सिलिकॉन वैली में वर्क करते हैं। ऑलमोस्ट 3 लाख गिवन है यहाँ पे, तो पुराना डेटा है मुझे लगता है। 3 लाख सिटीजन जो है इंडिया के, जो इंडियन लोग हैं वो वहाँ पे काम करते हैं। कहाँ पे? सिलिकॉन वैली में काम करते हैं। हाई टेक कुछ स्टार्टअप्स हैं आज के समय के, वो सब इंडियन अमेरिकन हैं, ठीक है, कोलैबोरेटेड है।
परसेंट फिफ्टी
तो इससे पता चलता है कि और हमारे रिलेशनशिप काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गए हैं आफ्टर the आप कह लो नाइनटीन नाइन्टीज़, ठीक है।
यूएस इंडिया
तो ये आप जो है गाइस स्क्रीनशॉट ले लो हमारे इंडिया के और अमेरिका के रिलेशनशिप्स का, ठीक है। तो यहाँ और भी कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है तो आप यहाँ पे देख सकते हो। और विद this हम अपना नेक्स्ट टॉपिक कंटिन्यू करते हैं, that is Israel के साथ हमारा रिलेशनशिप कैसा है। Start our added topic that is India Israel relation. बहुत लिमिटेड इन्फॉर्मेशन हमें दी गई है, तो मे बी शॉर्ट क्वेश्चंस में ये आए क्वेश्चन, ठीक है। तो जितनी इन्फॉर्मेशन सीबीएसई ने प्रोवाइड करी है वो पढ़ लेते हैं हम अच्छे तरीके से। एंड, uh, जो डिटेल्ड रिलेशनशिप वीडियो है वो भी हम कभी कवर कर लेंगे। और साथ ही के साथ में जो इसराइल है ना वो हमारा, अ, एक और चैप्टर में भी ऐड हो चुका है, बुक 1 के न्यू सेंटर्स ऑफ पावर में भी, तो वहाँ से भी आप इसराइल के बारे में इंफॉर्मेशन जो है अपने आंसर में मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो चलो अब देखते हैं इंडिया और इसराइल के रिलेशनशिप। तो नियरली 45 इयर्स आफ्टर इंडिपेंडेंस तक बहुत सारे रीज़न की वजह से इंडिया की foreign policy में इसराइल के साथ कोई ऐसा रिलेशनशिप इस्टेब्लिश नहीं हुआ, ठीक है। जबकि अगर देखा जाए तो दोनों ही नेशन जो है आज के समय पे, अगर हम, अ, इंडिपेंडेंस की बात करें ना, तो दोनों नेशन को सिमिलर एक ही टाइम के आसपास में आज़ादी मिली। हमें ब्रिटिशर्स से आज़ादी मिल गई थी कॉलोनियल रूल से 1947 में और इसराइल को मिली 1948 में, तब भी हमारा इतना कनेक्शन नहीं हो पाया। Though historical and cultural ties between India and Israel have gone back from time immemorials, यानी कि बहुत समय से ऐसा नहीं है कि हमारा कुछ रिलेशन ही नहीं था, बहुत ज़माने पहले से हमारे टाइज थे इसराइल के साथ में, बट हम अच्छे तरीके से अपने ऑन, आप कहो कि ऑन the global level अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस डेवलप नहीं कर पाए काफ़ी समय तक, ठीक है। डिप्लोमेटिक रिलेशन फॉर्मली, ठीक है, फॉर्मल वे में डेवलप होते हैं हमारे after the opening of the two Israel embassies in India. 1992 में ठीक है 1992 में हमारे यहाँ पे इसराइल की दो एम्बेसी सेटल होती है, तब से फॉर्मली हमारा और इसराइल का डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट होता है। उसके बाद भी बहुत ज़्यादा एक्सीड नहीं हुए थे हमारे रिलेशनशिप, बट अगर हम अभी की बात करें तो relationship between the two democratic nations have further intensified. Israel और हमारा रिलेशनशिप बहुत इंटेंसिफाइड हो गया है। कब से होना शुरू हुआ है? जब से हमारे कंट्रीज़ के जो हेड हैं, देखो कंट्री के रूलर्स ही जो हैं, हमारे जो इलेक्टेड लीडर्स ही हैं, वही हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशंस को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। उनकी पॉलिसी जो वो बनाते हैं वो हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशंस को आगे बढ़ाएगी। तो अगर हम अभी की बात करें तो जो हमारे लीडर्स हैं, जैसे कि प्रधानमंत्री मोदी जी, ठीक है, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है और जो इसराइल के लीडर हैं, तब से जब से जो है सत्रह अठारह से दो हज़ार सत्रह दो हज़ार अठारह से हमारा और इसराइल का इंटरेक्शन जो है वो इंक्रीज़ हुआ। अभी कोरोना वायरस के टाइम पे भी आपने देखा होगा इसराइल और इंडिया जो है हमने एक दूसरे की मदद करी थी, ठीक है, तो वो भी आप मेंशन कर सकते हो चाहो तो इस आंसर में, ठीक है। तो 2017 के बाद से हमारी विजिट्स होने लगी, आ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर इसराइल गए, इसराइल प्राइम मिनिस्टर इंडिया, तब से हमारे relationship, diplomatic relationship world level पे इंक्रीज होने स्टार्ट हुए। The two nation have started cooperation in various fields. हमने एक दूसरे को कॉपरेट करना बहुत सारी फील्ड में शुरू कर दिया। अभी हाल ही में आपने देखा होगा इसराइल पैलेस्टाइन वॉर हुआ था, ठीक है। तो इसराइल अगर आप मैप पे देखो तो इसराइल कहाँ पे लोकेटेड है? Israel is a Jewish nation, ठीक है, और ये जो है अरब वर्ल्ड में डोमिनेटेड है, अरब डोमिनेटेड वर्ल्ड में लोकेटेड है इसराइल, ठीक है। तो इसराइल जो है बहुत ज़्यादा आज के समय पे डेवलप हो रहा है, हर एक एरिया में, चाहे वो मिलिट्री पावर हो या फिर आप कहो इकोनॉमिक पावर हो, Israel is developing. And India और इसराइल फ्यूचर में आपस में एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छे रिलेशनशिप एंड टाइज एस्टैब्लिश कर रहे हैं, और दोनों आपस में इंडिया भी और इसराइल भी हम वेरियस फील्ड पे एक दूसरे के साथ कॉपरेट कर रहे हैं। सबसे पहले कल्चरल एक्सचेंज पे, सिक्योरिटी से रिलेटेड यानी कि टेररिज्म को काउंटर करने के लिए, डिफेंस से रिलेटेड, काउंटर टेररिज्म के लिए, स्पेस रिसर्च पे, वाटर, एनर्जी, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट। अभी आप जो है new centres of power chapter में पढ़ोगे कि इन्होंने काफ़ी अच्छी एग्रीकल्चर टेक्निक्स निकाली है इसराइल में, तो उन सब एरियाज़ में हमने इसराइल के साथ कॉपरेट करना शुरू कर दिया। तो इसराइल अब एक हमारा अच्छा फ्रेंड की तरह है और हम इनके साथ काफ़ी सारे इशूज़ पे कॉपरेट कर रहे हैं। तो this was India Israel relationship. आपको ये जो है रीड करना है पूरा का पूरा, अच्छे तरीके से समझ लेने हैं रिलेशंस को फॉर your exam. अब बचा है बस हमारा म्यांमार का रिलेशनशिप।
तो जो हमें
म्यांमार जियोपॉलिटिकली हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है। क्यों? क्योंकि जो साउथ ईस्ट एशियन रीजन है, एसियान, आपने न्यू सेंटर्स ऑफ चैप्टर पर में पढ़ा ASEAN, association of South East Asian nation, काफ़ी एक एमर्जिंग राइजिंग पावर की तरह है ये, उसमें म्यांमार भी हिस्सा है। तो एसियान के साथ हमारे अच्छे रिलेशन इस्टेब्लिश करने के लिए हमारा जो म्यांमार है, म्यांमार से हमारा बॉर्डर भी लगता है, ठीक है। म्यांमार से हम बाउंड्री शेयर करते हैं through the northern eastern states. हमारी बहुत सारी पॉलिसीज़ ऐसी हैं जो हमने बनाई है, जैसे कि neighbourhood policy, act east policy, उस तो उसमें म्यांमार जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो इंटरसेक्शन पे है। तो म्यांमार, तो इसीलिए आप कह सकते हो कि इंडिया के रिलेशनशिप जो है म्यांमार के साथ वो काफ़ी सिग्निफिकेंट है, ठीक है।
और
तो यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिया और जो है म्यांमार के रिलेशनशिप हिस्ट्री से लेके अभी तक क्या क्या पॉइंट्स आप मेंशन कर सकते हो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए आपका related to the India Myanmar relationship. ठीक है, तो इंडिया और म्यांमार ने साइन करी थी ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप इन 1951। 1951 में हमने, अ, म्यांमार के साथ, अ, फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन करी थी। म्यांमार सिग्निफिकेंट कंट्री है हमारे एक्ट ईस्ट पॉलिसी के लिए। म्यांमार इंडिया का गेटवे है to the South East Asia. अगर हमें साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ में एंटर करना है तो हमारा एक चैनल है म्यांमार, ठीक है। प्रॉम्प्टली अब हमने भी जब कभी, अ, नीड की बात होती है, कभी ज़रूरत की बात होती है, तो हमने भी म्यांमार की हेल्प करी है।
काफ़ी
कब हेल्प करी है हमने? अपनी असिस्टेंस, अ, अपनी तरफ से कोशिश करी है कि कोई नेचुरल कैलेमिटी आए तो हमने म्यांमार की हेल्प करने की कोशिश करी है। जैसे साइक्लोन जब आया था म्यांमार में 2017 में, 2015 में, और जब अर्थक्वेक आया म्यांमार में 2010 में, और साइक्लोन्स अलग-अलग आपको बता रखे हैं यहाँ पे, तो उस समय पे हमने म्यांमार की हेल्प करी। और रिसेंटली जो इन्फ्लुएंजा ब्रेकआउट हुआ था म्यांमार में जुलाई अगस्त 2017 में, तो अगस्त में जब ये हुआ था तो भी इंडिया ने हेल्प करी थी म्यांमार की।
ठीक है यांगन तो जुलाई जैसे
तो हमारे अच्छे रिलेशंस हैं म्यांमार के साथ। India has extended development assistance to Myanmar on generous terms. हमने म्यांमार में डेवलपमेंट इंक्रीज करने के लिए भी जो है, अ, आपस में एक दूसरे ने प्लानिंग करी है, और म्यांमार ने काफ़ी असिस्ट करा है एक दूसरे को।
the bulk of
हमने म्यांमार में एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सेटअप्स करने में म्यांमार की हेल्प करी है और उनको असिस्ट करा है। तीन एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का आप नाम याद रखिए, Myanmar Institute of Information Technology, Advance Centre for Agriculture Research and Education और Myanmar India Centre for Enhancement of IT Skill. ये इंस्टीट्यूट्स जो है वो सेटअप हुए हैं इंडिया के असिस्टेंस से इन म्यांमार, ठीक है। इंडिया और म्यांमार का इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग सेंटर भी जो है इस्टेब्लिश हुआ है, तो हमारे और म्यांमार के रिलेशनशिप आप यहाँ से समझ सकते हो। Myanmar is potentially an important partner in the energy sector as future offshore gas can be piped into India. अब म्यांमार जो है हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों हम इतने अच्छे रिलेशन म्यांमार के साथ रखते हैं, क्योंकि जब हमारे को अगर गैस मंगानी है पाइपलाइंस के थ्रू तो म्यांमार से गुजरती हुई वो आएंगी हमारे यहाँ पे, तो इसलिए फ्यूचर में हमारे को म्यांमार से अच्छे रिलेशन रखने का बहुत फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। और म्यांमार हमारा नेबर है, ठीक है। अगर साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज से हमें जो है फ्रेंडशिप करनी है, हमें उनको, आ, अपनी पॉलिसीज़ में अगर हमें उनके साथ कोलैबोरेट करना है, तो उसके लिए म्यांमार हमारा चैनल है। म्यांमार के अच्छे रिलेशनशिप रखना हमारे लिए बहुत अच्छा है और ये हमारी foreign policy है फॉर the Myanmar, ठीक है।
म्यांमार के थ्रू हम
तो इतना ही आप लोगों के लिए जो है, ठीक है, हम इतना ही कवर कर रहे थे क्योंकि सीबीएसई ने वैसे तो हमारे को कोई एडिशनल पीडीएफ में कुछ दिया नहीं है। इसराइल की भी लिमिटेड इन्फॉर्मेशन दी थी, यहाँ लिमिटेड इन्फॉर्मेशन मैंने जो सीबीएसई के एडिशनल मटेरियल्स गिवन होते हैं वहाँ से कवर करी है, ठीक है। तो with this guys we have completed this chapter. तो with this guys we have completed this full chapter India's foreign policy. जितना एनसीईआरटी में कंटेंट गिवन था वो भी मैंने आपको पढ़ा दिया, जो एडेड आपको पढ़ना था इंडिया यूएस के रिलेशन से जो आपको नहीं पता है कहाँ से पढ़ो, हेजेमनी में से, और कुछ एक्स्ट्रा मैंने आपको कवर करा दिया है। India's nuclear programme added topic मैंने इसी वीडियो में आपको कवर करा दिया। इसराइल रिलेशन एडेड टॉपिक मैंने इसी वीडियो में कवर करा दिया। और म्यांमार जिसके लिए हमारे पास मटेरियल नहीं था पढ़ने के लिए, वो भी मैंने आपको कवर करवाया है इस वीडियो में। अब बाकी बात करें चाइना से रिलेशनशिप, भूटान से, नेपाल से, श्रीलंका से, या रशिया से, वो सब हम बुक वन में कवर कर रहे होंगे अलग अलग चैप्टर्स में। तो वहाँ से अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो कोई टेंशन की बात नहीं है, सब हो जाएगा। और ये चैप्टर और ये चैप्टर अब फुली आपका कंप्लीट हो चुका है। तो एक ही वीडियो में देखो हमने पूरा चैप्टर कंप्लीट कर दिया India foreign policy. और I hope आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। भाई ऐसे ही आपको Political Science के सारे चैप्टर्स पढ़ने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स की प्लेलिस्ट को चेक करो, नहीं तो चैनल पे जाके चेक करो। कई बार मैं प्लेलिस्ट जो है अटैच करना भूल जाती हूँ, तो आप जाके चेक कर लेना या किसी भी चैप्टर का नाम सर्च कर लेना और आगे Simran Sahni लिख देना, आपको सारे चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा। एंड साथ ही के साथ में अगर आपको नोट्स चाहिए हर चैप्टर के तो या तो आप इंस्टाग्राम I D से मेरे ले सकते हो, मैं सभी नोट्स अपलोड करती रहती हूँ। मेरी इंस्टाग्राम वहाँ से आप जाके आ, मेरे इंस्टाग्राम से नोट्स ले सकते हो।
बॉक्स में गिवन है
और जो है अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करते तो भी कोई बात नहीं है, चैप्टर का पिंड कमेंट चेक करो गाइस, मैं पिंड कमेंट में ही शॉर्ट नोट्स अपलोड कर देती हूँ। अगर इंस्टा यूज़ नहीं करते तो यहाँ यूट्यूब से चेक कर लो, कोई क्वेरीज है तो बता दो। और ऐसे अगर आपको history, geography, economics, sociology, psychology, physical education, English पढ़नी है क्लास ट्वेल्व ह्यूमैनिटीज़ का, या इंग्लिश पढ़नी है, ऑप्शनल पढ़नी है, तो you can go and check out my channel. मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and best of luck.